हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? Good evening to all of you, welcome to Amazon Academy. कैसे हो भाई बच्चों? अरे वेंकट हेलो, गुड इवनिंग सभी को भाई। हेलो नमन, संदीप, सुचिता, पूर्वाश, पूर्वांश, Pranshu, Shubham, Vaishnavi, Anurag, Prachi, Aman. Oh my god, so many बच्चे। देखो घमंड बिल्कुल भी नहीं है। सद्दाम, हर्ष, हो हो हो, सत्रह दिन। जैसे मैंने सत्रह देखा ना, किसी ने लिखा सत्रह दिन टू गो। हाय सृष्टि, हाय नियति। तो सत्रह मतलब खतरा, ऐसा बचपन में मुझे बोला जाता था, है ना, कि सत्रह का मतलब खतरा होता है, है ना। तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, इस तरह की खूब आपने भी शायद सुने हो बचपन में। आपका तो खैर बचपन चल ही रहा था, आप इस तरह की बातें सुनते होगे। तो उस वक्त जब मैं ऐसा सुनता था ना, तो मुझे लगता था यार कितना डेडली है यार ये कॉम्बिनेशन। फिर लगा कि नहीं नहीं यार, ये सब फालतू की बातें हैं। जैसे जैसे बड़ा हुआ ना, ऑल दिस इज न्यूसेंस, है ना। डेडली तो है दिमाग के अंदर का गेम, ठीक है। अगर आपने दिमाग को कंट्रोल कर लिया तो बाकी सब तो यार कुछ भी नहीं है, है कि नहीं? हाय बच्चों, हाय उत्कर्ष। अच्छा, एंटी घमंड स्क्वाड के लीडर आ चुके हैं, थैंक यू। ओके व्योम, नमस्ते बच्चों। New boy Samrat, good. Hi नानी, हेलो अक्षय। तो बच्चों अपने माइंड को कंट्रोल जिसने करना सीख लिया ना, बस फिर बहुत मस्त निकलने वाली ज़िंदगी, है ना। तो अपने ऊपर भरोसा रखें, अपने मेहनत पे भरोसा रखें, आपको जो काम करना है उस दिन जाके एग्जाम में उस पर भरोसा रखें कि आप ऐसे ही नहीं हो, है ना, आप भी यहाँ पे आए हो कुछ अच्छा करने के लिए और करके आए, है ना, जितना अच्छा हो सके उतना करके आए। फील ब्लेस्ड कि आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी मिली है और अच्छे अच्छे दिनों को याद करिए, है ना। I think many of you must be preparing for this exam for the last you know almost two years, right? तो uh, दो साल में इतने अच्छे इवेंट्स भी होते होंगे आपके, उनको ज़रूर आप पेपर पे लिखो, उसके बारे में सोचना, है ना। जब भी आप एग्जाम देने जाओ आपको लगा अरे मेरा कितना ख़राब एग्जाम हुआ था उस दिन, उसकी जगह पॉजिटिव थिंकिंग, ठीक है, पॉजिटिव थिंकिंग। तो पॉजिटिव थिंकिंग का ध्यान रखते हुए बच्चों, welcome to all of you. Oh my god, नानी ऋतुराज, ओके, रोहन फिर आपसे मिलने आ गए। अरे तो आना ही चाहिए यार, है ना। मैं इतना वेट कर रहा था, मैं सुबह की क्लास लेने के बाद मैं वेट कर, यार नौ कब बजेगी, नौ कब बजेगी, तो फाइनली जब बज गई तो बहुत मज़ा आ रहा है, ठीक है। अ, विष्णु जी भी आ गए, अब तो बहुत अच्छी क्लास निकलेगी बच्चों। आ, Mayank, hello Mayank, hi Rushita, hi Tushar, hi Ankit. तो बच्चों आज की जो कक्षा है वो, अ, एक तरह से आपका जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है उसका अंत हमें आज करना है, और मतलब अंत मतलब कि डिस्कशन का अंत है ना। हाँ, तो, अ, या <coughs> माई एसी इज वीक, सुनने में कितना अजीब सा लगता है ना, माई एसी इज वीक, मतलब अपन के अंदर कोई कंप्रेसर है जो ख़राब हो रहा है, है ना। ऐसा alternating current डिस्कस करने वाले हैं। थैंक यू बच्चों, थैंक्स। आप लोग जितनी तारीफ करते हो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बट घमंड फिर भी नहीं आता, ठीक है। सर आप नेचुरल हो, पता।
हाँ नहीं ठीक है, मतलब मैं तुम्हारी भावनाओं को समझ रहा हूँ। <laughs> बट ये सुनने में बड़ा मज़ा आया मुझे, आप नेचुरल हो, थैंक यू। तो बच्चों hi Srishti, hello, <laughs> thank you. तो आज का जो बच्चों डिस्कशन है, आज मैं बहुत चमक रहा हूँ, थैंक यू बच्चों, थैंक यू। तो मैं कह ही रहा हूँ ना आपको, आप जितनी तारीफ़ करते हो तो तारीफ़ जितनी करते हो घमंड बिल्कुल भी नहीं आता यार, ठीक है। सर कंप्लीट physics बर्बाद है, एनी टिप्स प्लीज़। बेटा पढ़ाई करो, है ना, सत्रह दिन पहले ऐसी बातें शोभा नहीं देती। Hi Mahendra, oh my god, so we are going to discuss alternating current और एक छोटा सा छुटकू सा चैप्टर है ईएम वेव्स। अगर आपको पता हो बच्चों कितने किस आ, किस किताब में आता है ये, क्या कोई बता सकता है मुझे कि कौन सी एनसीईआरटी बुक में ईएम वेव्स छुपा हुआ है? क्योंकि कई बार मैं बच्चों को बोलता हूँ ना कि ईएम वेव्स, तो उनको याद ही नहीं आता कि ये कौन सा चैप्टर है भाई, है ना। ईएम वेव्स जो है बच्चों वो बहुत ही छोटा सा चैप्टर है एक, है ना। आई थिंक एनसीईआरटी का फर्स्ट वॉल्यूम में है, आखिरी पार्ट, ठीक है, पार्ट टू में तो नहीं है यार। ओ माय गॉड, बच्चे जो हैं उनको ये भी नहीं पता कि यार एनसीईआरटी के पार्ट वन में है ईएम वेव्स। देखो मैंने पकड़ लिया ना आपको, मैं बच्चों से यही पूछता हूँ जब बोलता हूँ ना कि ईएम वेव्स चैप्टर पढ़ना है, तो वो एकदम एक दूसरे का चेहरा देखते हैं कि ये ये क्या है भाई। तो मैं बोलता हूँ कि यार एनसीईआरटी खोलो, उसके फर्स्ट में, फर्स्ट पार्ट में आखिरी में एकदम, ठीक है, और पता ही नहीं चलता, पता ही नहीं चलता कि you know क्या है मतलब ये। बट हाँ, मतलब जो काम की चीज़ें हैं ना बच्चों, काम की चीज़ें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। हेलो रणवीर, हेलो राज, बहुत बढ़िया यार। तो आज जो है बच्चों फिर से जैसा अपना एजेंडा चल रहा है पिछली क्लासों का, कि हम कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं जिसके आप जिसके ऊपर आप जब सवाल करोगे तो आपसे बन जाएंगे, ठीक है। हाँ, ओ माय गॉड, OMG बोलता हूँ तो बड़ा मज़ा आता है, थैंक यू, <laughs> है ना यार। अब क्या करें यार, देखो आवाज़ ही ऐसी है, है ना, बट घमंड बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। हाय रजत। तो बच्चों ये मेरे बारे में जिनकी आज पहली क्लास है, तो I hope most of you know me now. My name is Ashish Gupta, I did my BTech from IIT Bombay. ठीक ठाक रैंक थी बच्चों, मार्क्स भी ठीक ठाक है, बहुत जगह पढ़ाया हुआ है, बहुत बच्चे निकाले IIT में, बट मेन चीज़ है बच्चों घमंड बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। नाउ तो बच्चों हाय तुषार, लाइव क्लास की बेस्ट प्रैक्टिसेस तो आई होप आपको सब रटी गई होंगी। इसके ऊपर भी अगर टेस्ट में क्वेश्चन बना दिया जाए तो आप सब सही करके आएंगे, मुझे इस बात का पूरा भरोसा है। तो बच्चों join class on time, attend all classes, revise करते रहें, पोलाइट रहें, स्पैम ना करें, डाउट सेक्शन का बिल्कुल यूज़ करें, माई डाउट सेक्शन। और सिस्टम रिक्वायरमेंट बच्चों फायरफॉक्स और Chrome and Android version six and above, और इंटरनेट स्पीड थोड़ी सी आपको चाहिए, राइट, तो वो आपको पता ही है five M B S and above. घमंड वाला पॉइंट भी पॉइंट <laughs> से डाल देना। हाँ बिल्कुल बच्चों बिल्कुल, आपकी आपका ये सजेशन मैं ध्यान रखूंगा कि घमंड बिल्कुल भी नहीं है, ये अच्छी चीज़ है यार, ठीक है।
<laughs> बच्चे आजकल क्या होता है, जब क्लास होती है मेरी तो रिक्वेस्ट आती है, जैसे जैसे एक आपने अगर मूवी देखी है शोले, है ना, फिर अपन स्टार्ट करते हैं इसका जो आज का डिस्कशन है। तो शोले में बच्चों एक डायलॉग है ना, कितने आदमी थे, तो उसमें कौन बोलता है, सामा बोलता है कितने, तीन आदमी थे सरकार, ऐसा कुछ। तो एक मूवी होती है जिसमें वो एक्टर होते तो सर आपके मुंह से सर ये डायलॉग बड़ा अच्छा लगता है सर, आप वापस एक बार बोलिए ना। तो मतलब ये इस तरह का हो रहा है आजकल कि सर एक बार सर वो आप सर वो वाला डायलॉग बोलिए ना, तो कोई नहीं, आई कैन अंडरस्टैंड, है ना, आई कैन अंडरस्टैंड कि सर ये वाला डायलॉग सर वापस है। बट आज की जो क्लास है बच्चों वो है क्रैश कोर्स, ठीक है, क्रैश कोर्स। और क्रैश कोर्स में हमें पता ही है कि बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करनी होती है, तो उस पर आज हम फोकस रखेंगे। घमंड बिल्कुल नहीं आना चाहिए यार, ये तो है ही ऑब्वियस सी बात है, देखो, ठीक है। अब लेसन स्ट्रक्चर बट तो बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है, alternating Current की इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें हैं। सीरीज lcr circuit मेरे हिसाब से सबसे ज़रूरी है इन सब में से, इसमें बहुत सारे सवाल आते हैं यार, है ना, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद अगर अपन देखें आ, इसके बाद अपन मेरे हिसाब से ई एम वेव्स का जो nature है उसी पे आते रहते हैं क्वेश्चन, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जितने भी आते हैं, ठीक है। <clears throat> सर इसे सही से फॉलो करेंगे तो बिल्कुल जैक जे देखो बच्चों मैंने आपको क्या बोला, कर्म करते रहो, फल की इच्छा मत करो, है ना। सारे बाबा लोग, सब सिद्धि पुरुष, सब महान पुरुष यही एक चीज़ बोलते हैं। तो आपके हाथ में तो जो रिजल्ट है नहीं, आप तो मेहनत कर सकते हो यार, तो उसको अच्छे से करो, ठीक है। ये मेरे अंदर भी होता है यार कि है ना सर, मैं मतलब मैं भी सोचता हूँ कि यार मैं कुछ कर लूँगा क्या सर, मेरा एंड में कुछ अच्छा हो जाएगा क्या, तो मतलब वो वो फालतू की चीज़ है जो आपके कंट्रोल में नहीं है, उसके बारे में सोच के क्या फ़ायदा, ठीक है। नाउ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो बच्चों अगर आपको कोई है ना, आपको किसी भी तरह का इसमें कंसर्न रहे, ठीक है, हाँ, तो अपन इसको ट्राई करेंगे डिस्कस करने का। इसको बच्चों आज फोकस करें, फिर से फोकस करें, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लें, ठीक है। I hope so, I hope so, I hope so कि अपकमिंग मॉक टेस्ट भी जो है हो सकता है वो नए पैटर्न पे हो, but that is again going to be probably a surprise for you. तो आपको जो पैटर्न मिले आप उस पर करो, ठीक है। जैसे JEE एडवांस में होता है, पैटर्न रिलीज तो होता नहीं है ना, तो अगर वो पहले से बन गया होगा पेपर तो आई थिंक पुराने पैटर्न भी होगा, बट अगेन मतलब I have I don't have the perfect idea about it, okay. कल मॉक टेस्ट है बेटा, आपको डैशबोर्ड पे सब दिखता रहेगा, है ना। तो आई थिंक कल नहीं है, आई थिंक नेक्स्ट वीक होगा, राइट। हाँ तो बिल्कुल बिल्कुल। तो अब बच्चों पढ़ाई की बातें कर लेते हैं, तो स्टार्ट करते हैं, फिर कर ही लेंगे यार, फिर आगे ये सब चर्चाएं जो आप करते रहते हो वो सब कर लेंगे। तो बच्चों alternating Current के बारे में डिस्कस करते हैं कि alternating Current क्या होता है। तो current is said to be alternating if it is changing continuously in magnitude and periodically in direction with time. तो बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है यार, इसमें मैंने लिख दिया है क्योंकि कई बच्चे इसमें गोल खा जाते हैं, और अगर सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया JEE ने और आपसे गलती हो गई तो आप कभी अपने आप को माफ़ नहीं कर पाएंगे। ध्यान से देखना यार, अगर करंट वर्सेस टाइम ग्राफ दिया है ऐसा, oh my god, oh my god, this has to be one of the questions which 50% of Janata will commit a mistake in this. Is it, is it alternating current? बच्चों फटाफट आंसर करो यार, यस या नो।
प्लीज बताएं क्या ये alternating Current है? अरे यार मेरी आवाज़ हिंदी में समझ में आ ही रही होगी ना तुम लोगों को यार, क्या दिक्कत है? अब तो सर आप हिंदी में ही लिख दो सर, ऐसा नहीं हो सकता है ना। ये alternating Current नहीं है, this is not a alternating current, because इसमें नेगेटिव डायरेक्शन में तो जा ही नहीं रहा करंट। बट ये कई बच्चे टिक करके आएंगे alternating Current में, सही में बता रहा हूँ मैं आपको, है ना, मजाक नहीं कर रहा। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ऐसा डाउट। अब जैसे मान लो ऐसा कुछ ग्राफ है, current as a function of time, ध्यान से देखना यार, ये है क्या alternating Current? हाँ ये होगा क्या alternating Current? जल्दी से बताओ, is this alternating current? बोलो भाई। Changing continuously in magnitude and periodically in direction with time. Periodic function लग रहा है क्या देख के यार? तुम लोग भी कमाल की बातें करते हो यार, हैं? अगर ये इसका टाइम पीरियड है तो ये टू टाइम्स टी कहाँ से हो गया भाई? ये उसके बाद थ्री टाइम्स टी कैसे? टाइम पीरियड तो कम हो रहा है, है कि नहीं? तो ऑब्वियसली नहीं। टेंथ के बच्चे चले जाएं यहाँ से, टेंथ के बच्चों के लिए नहीं है, आराम से दूध वूध पिएं और जाएं, सोएं, अपने मजे करें, कोई टेंशन वाली बात नहीं है यार, अभी ये क्लास आपके लिए नहीं है, ठीक है। This is also not alternating current. तो हम क्या करते हैं बच्चों, बहुत ही प्यारे से कर्व लेते हैं alternating Current में। यूजुअली आपने देख भी लिया होगा क्योंकि आप ये चैप्टर पढ़ के ही आए होगे, that you know sinusoidal, sinusoidal curves, इस तरह के कर्व्स लेते हैं अपन, कॉस फंक्शंस ले लेते हैं। तो ये फिर alternating Current की तरह आप मान सकते हो, ठीक है, ये आप मान सकते हो। और इसीलिए मतलब आप देखोगे कि majority of you know majority of questions में भी इसी तरह का साइनोसॉइडल करंट सोर्स और वोल्टेज सोर्स रहता है, right. So that is pretty straightforward, but ध्यान रखना यार, कंटिन्यूसली चेंज होना चाहिए मैग्नीट्यूड में और पीरियोडिकली डायरेक्शन में चेंज होना चाहिए, ओके, प्लीज ध्यान रखेंगे। Average value, now this is something, this is quite important because इसमें भी कई लोग गलती करते हैं, ठीक है। चलो देख लेते हैं कितने लोग सही कर पाते हैं इसे। Current as a function of time I is equal to I naught sine omega t है, ठीक है। एवरेज वैल्यू ऑफ करंट बताना, एवरेज वैल्यू ऑफ करंट बताओ फटाफट। <clears throat> बेटा फोकस रखो यार, जो जो फोकस रखेगा अब वो शांति से आगे बढ़ेगा, जो ज़्यादा फोकस नहीं है की बातें करेगा ना अभी फिर वो गायब। यार अपन थोड़ा सा करेंगे बीच बीच में, वो बातें मैं करता रहता हूँ आपसे, बट वो मेरे ऊपर है यार, मुझे करने दो वो बातें। आप लोग वो बातें करोगे तो आप थोड़ा, आपको तो एग्जाम देना है, मुझे थोड़ी देना है, है कि नहीं? तो प्लीज़ फोकस। अब देखो कुछ बच्चों ने गलत आंसर दिया है, कुछ बच्चे मेरे से सही आंसर सही क्वेश्चन पूछ रहे हैं। हाँ, this is a good question. Now this is a very important question कि अगर एवरेज करंट पूछा है सर किस, किस टाइम पीरियड के हिसाब से, क्या किस ओवर व्हाट, ओवर व्हाट, कुछ भी नहीं लिखा है तो आप वन टाइम पीरियड बोलोगे, है ना। ओवर वन टाइम पीरियड अगर है, ओवर वन टाइम पीरियड, तो तो ये जीरो हो जाएगा। सोचो क्यों, क्योंकि भाई जितना पॉजिटिव, um, डायरेक्शन में करंट है उतना ही नेगेटिव में, तो ओवरऑल इसका एवरेज वैल्यू जीरो है। बट अगर मान लो एवरेज करंट पूछा है ओवर, uh, जीरो से T by two half time period के लिए, तो भाई क्या होगा? जीरो से टी बाई टू के लिए पूछा है तो क्या होगा? I naught by root two. Oh my god यार बच्चों ऐसे मत करो यार, ओवर जीरो से टी बाई टू सही से बताओ, ये कोई अब मैं डिराइव थोड़ी करूंगा यहाँ पे, ये तो आपको आना चाहिए। बोलो जल्दी से, इतने कम बच्चों को आता है, बहुत गलत बात है यार। Two I naught by pi, याद रख लेना इसको, रट के जाना एग्जाम में, भूल मत जाना। टू आई नॉट बटा पाई, ठीक है। अच्छा एक और इंपॉर्टेंट चीज़, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बच्चों, ये जीरो से टी बाई टू कोई भी टाइम नहीं है, ये जीरो से टी बाई टू ही है। अगर मैं यहाँ पे टी बाई फोर से थ्री टी बाई फोर ले लेता, हाफ टाइम पीरियड तब भी होता ना, average current T by two से थ्री टी बाई फोर, तो इसका आंसर क्या होता बच्चों, जल्दी से बताना यार, भावनाएं समझ के जल्दी से बताओ। अगर टी बाई टू से थ्री टी बाई फोर का पीरियड इंटरवल लेता मैं, तो उसमें बच्चों एवरेज करंट क्या होता, फटाफट बताओ, फटाफट फटाफट। ओ my God, जल्दी से बच्चों, गलत नहीं होना चाहिए इस बार आंसर आपका। T by four, sorry T by four, यहाँ पे टी बाई टू नहीं, T by four, T by four, my bad, T by four, T by four से three T by four, T by four से थ्री टी बाई फोर, फिर से टी बाई टू का इंटरवल है, बट ये टी बाई फोर से थ्री टी बाई फोर है, तो ऑब्वियसली इसका आंसर क्या होगा बच्चों, जीरो। इसका मतलब टी बाई टू का जो इंटरवल है ना, वो कौन सा इंटरवल है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये बात समझ में आ गई होगी सबको और अब कोई गलती नहीं करेगा। सिमिलरली बच्चों आप ध्यान रखेंगे कि average of cos omega t is equal to average of sine two omega t is equal to zero over one time period, right. उसका जो जो टाइम पीरियड है उसके ऊपर आप देखेंगे तो जीरो ही रहेगा ये। हावेवर ध्यान रखना है अपन को साइन स्क्वायर ओमेगा टी का average value, cos square omega t का एवरेज वैल्यू क्या होगा भाई, sine square omega t two omega t का average value over one time period is one by two. भैया याद रख लेना, ये भूल जाओगे ना तो हो गया फिर अपना काम तमाम। ये इंटीग्रेशन एग्जाम में नहीं कर पाएंगे अपन। ऐसे सोच रहे हो मैं तो कर लूंगा इंटीग्रेशन, करके दिखा दो एग्जाम में, है ना, मजा आ जाएगा आपको। पाँच मिनट निकल जाएंगे ना तो ऐसे पसीने निकलेंगे चारों तरफ से कि लगेगा कि यार क्या हो गया मेरे को, और मतलब कॉन्फिडेंस नहीं आता। कुछ चीज़ें ऐसी होती है लाइफ में कि याद रखने से कॉन्फिडेंस बढ़ता है, this is one of them. समझ रहे हो मेरी बात? जैसे आज मैं आपको फॉर्मूला बताऊंगा बैंडविड्थ का, अगर आपको पता है बैंडविड्थ का फॉर्मूला तो आपका उससे कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, चाहे आता कितना ही कुछ हो, आपको ज़्यादा नहीं आता हो बट वो फॉर्मूला याद रहेगा ना तो ऐसा लगेगा कि मुझे कुछ आता है। वही चीज़ है यहाँ पे, this is extremely important, please याद रखना है, ध्यान रख लेना ऐसे, ठीक है। किसी को दिक्कत?
ये टी बाई फोर का वंस अगेन बेटा टी बाई फोर से थ्री टी बाई फोर देखो कौन सा टाइम हो गया, टी बाई फोर ये टाइम है और थ्री टी बाई फोर ये वाला टाइम है। तो बच्चों इसमें अब तुम एरिया अगर देखना चाहते हो तो इसमें एरिया ऊपर नीचे आधा आधा पार्ट हो गया ना यार, ठीक है। तो ये ओवरऑल क्या हो जाएगा, zero average value. Okay good. हाँ, और इलेवेंथ और यार टेंथ का बच्चा कोई नहीं पूछेगा डाउट यार, बहुत मुश्किल होता है उनको समझाना इस कच्ची उम्र में, ठीक है। तुम लोगों की कच्ची उम्र है, टेंथ के बच्चे वैसे ही यार पोगो वोगो देखते रहते हैं, पोगो के बीच में पूछते रहेंगे फिर कि सर ये बता दो बता दो। तो बच्चों आई आर एम एस जो है बच्चों साइन टू ओमेगा टी का एवरेज वैल्यू जीरो है over one time period of sine two omega t. If you want to draw a graph of sine two omega t, basically उसमें क्या है, two omega is equal to effective omega dash, तो उसका भी तो ऐसे ही ग्राफ बनेगा यार, सोच के देखो, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया हो, साइन टू ओमेगा टी मतलब इसलिए मैंने लिख दिया जिससे आपको कंफ्यूजन नहीं हो, है ना, दैट्स इट। पीडीएफ कहाँ से मिलेगा बेटा, व्यू पास लेसन मटेरियल्स में आ जाएगा और तुमसे कोई छुपा ही नहीं सकता यार, व्यू लेसन मटेरियल्स पे क्लिक करोगे सब मिल जाएगा। नाउ आई आर एम एस क्या होता है इसमें, देखो I is equal to I naught sine omega t अगर है करंट, तो बच्चों I R M S is basically actually root of mean square. तो मीन स्क्वायर का मतलब integration of I square d t upon integration d t. तो किसी का भी एवरेज वैल्यू निकालना हो, है ना, किसी का भी एवरेज वैल्यू निकालना हो किसी भी फंक्शन का, तो बच्चों उसका तुम क्या कर दोगे, इंटीग्रेशन जो भी अगर टाइम के रिस्पेक्ट में दे रखा है तो उसके रिस्पेक्ट में कर दो। ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है ना, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो इसको बच्चों हम थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। जैसे आप एवरेज वेलोसिटी निकालते हो तो एवरेज वेलोसिटी मतलब average of velocity is equal to integration of V D T upon integration d t. तो इंटीग्रेशन वी डी टी क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टोटल टाइम। तो ये भी आपको क्या दे देता है, एवरेज वेलोसिटी, राइट, ध्यान रखो, ओके। हाँ, मीन का अच्छा एक्सप्रेशन दिया ऋषि ने कि जो आर एम एस वैल्यू है कि उसका सर यूज़ क्या है, तो वो power डिसिपेटेड उसी के करस्पॉन्डिंग आता है, तो अच्छी बात है, बट अपन बाद में बात करेंगे वो वाली। इसमें बच्चों आई आर एम एस क्या होगा, इसका आई आर एम एस हो जाएगा I naught by root two, भूल मत जाना, ठीक है। अच्छा भाई, घरों में 220 वोल्ट आती है ना हाउस होल्ड सप्लाई, यही बोलते रहता है हर कोई, गाता है 220 वोल्ट। आप कोई भी इक्विपमेंट उठाओ उसमें देखो 220 वोल्ट, कुछ भी देखो आप इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट उसमें 220 वोल्ट तो लिखा होता है। तो वो बच्चों 220 वोल्ट क्या होता है, क्या वो एम्पलीट्यूड है या वो आर एम एस है, क्या वो? अगर जैसे इस तरह से घरों में सप्लाई हो रही है, एसी ही है ना अपन का वोल्टेज, तो ये क्या 220 क्या है इसमें, what is 220 volt? V naught है क्या 220? 220 is surely V R M S, ठीक है। तो इसका मतलब V naught by root two है ये। तो अपना जो एम्पलीट्यूड है ना, जो मैक्स वोल्टेज है वो टू ट्वेंटी रूट टू हो गया है ना। अच्छी बात है, सबको पता ही होना चाहिए, बट होता है ना कई बार कि कुछ लोगों का यूरेका मोमेंट बहुत ही लेट आता है, तो बस वो एग्जाम के दिन, एग्जाम के बाद ना आए, तो मैंने इसलिए बता दिया, राइट, ओके, ठीक है।
तो बच्चों फटाफट देखते हैं यार, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। जस्ट आप ये एक्सप्रेशंस के थ्रू, जैसे ये जो अपन ने फॉर्मूले लिखे हैं उसको याद रखते हुए, लेट मी सी, ये फॉर्मूले मैथमेटिकल फॉर्मूले हैं, तो मैं देखना चाहता हूँ कि क्या मेरे बच्चे आ, ये बता पाते हैं कि जो गिवन ग्राफ है उसका एवरेज और RMS वैल्यू क्या होगा। देखते हैं भाई बता पाते हैं क्या। तो ये बच्चों आई वर्सेस टी ग्राफ है, इसके पॉजिटिव में इसके पॉजिटिव में थ्री एम्पियर ले लो और नेगेटिव में बच्चों माइनस टू एम्पियर, ठीक है। ऊपर पॉजिटिव में थ्री और नेगेटिव में माइनस टू। तो फटाफट बता दो कि एवरेज और मीन करंट क्या है। वन टू थ्री इस तरह से ही चले जा रहा है। तो बता दो बच्चों एवरेज करंट और RMS current इस इस IT graph के लिए कितना होगा। साइन ओमेगा टी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा? बस साइन ओमेगा टी फ्लक्चुएट कर रहा है ना, ये साइनोसॉइडल कर्व हो गया ना, ये this is a sinusoidal variation. वही तो अपना alternating current का बेसिस था कि भाई आ, उसमें एक पॉजिटिव नेगेटिव टेरिटरी में जाना चाहिए, पॉजिटिव नेगेटिव टेरिटरी में। इंटरवल बच्चों अगर कुछ भी नहीं मेंशन है तो मैंने आपको बता ही दिया, इंटरवल आपको टाइम पीरियड लेना है अगर कुछ भी नहीं मेंशन है, है ना। अगर कुछ भी नहीं मेंशन है, अभी जस्ट मैंने बोला भी था कि हाँ हाँ ये एसी इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं है यार, यहाँ पे डिसकंटिन्यूटी है ना, तो कंटिन्यूस वेरिएशन होना चाहिए, ये डिसकंटिन्यूटी टाइप नहीं होनी चाहिए। तो इसको अपन, बट मैंने क्या बोला, मैथमेटिकल एनालिसिस के हिसाब से आपको आंसर निकालना है। एग्जाम में भी ध्यान रखना, ये नहीं अरे ये तो गलत है ये बोल के अगर हम नहीं करेंगे ऐसा क्वेश्चन, ऐसा कोई गलत है क्वेश्चन ही, ऐसे दिमाग <laughs> इस तरह से नहीं लगाना है। इसका मतलब ये है कि आपको सिर्फ फॉर्मूला लगा के इसका आंसर देना है, ठीक है। तो एवरेज वैल्यू देखें, एवरेज टू भी आ गया, वन आ गया, आधा भी आ गया। ओ my God, multiple options आ रहे हैं बच्चों के जो होना नहीं चाहिए था आइडियली। I am stunned. तो बच्चों अगर हम थोड़ा सा सोचें तो यार ये तो हवा में हो जाएगा एवरेज वैल्यू। क्यों सर एवरेज वैल्यू हवा में क्यों हो जाएगा? क्योंकि बच्चों एवरेज में इंटीग्रेशन फंक्शन dt का मतलब integration I D T is nothing but area under this curve. तो बच्चों ये जो है पॉजिटिव एरिया हो गया और ये जो है बच्चों वो नेगेटिव एरिया हो गया। तो पॉजिटिव एरिया हो गया बच्चों प्लस थ्री और नेगेटिव एरिया हो गया बच्चों minus two divided by two. बोलो भाई, तो इसमें एवरेज आ रहा है पॉइंट फाइव एम्पियर। तो पॉइंट फाइव एम्पियर जिन बच्चों का आ रहा है वो अपने आप को शाबाशी दे सकते हैं, वर्चुअल शाबाशी। और जिनका नहीं आ रहा है वो बच्चों एक बार सोच के देखें यार कि ये क्या चमत्कार किया है आपने। Please check, oh my god, please check. जिन बच्चों का गड़बड़ आया यार वो होना नहीं चाहिए था यार, ऐसी गलती करना इस टाइम पे इतनी अच्छी बात नहीं है। Please check, is it okay? सबको अपनी गलती का एहसास हो गया? गलती का एहसास होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और RMS भी निकालें उसके बाद। अरे मैंने पूरी साइकिल का, तो मैंने कब बोला हाफ साइकिल का निकालना है, मैंने भी पूरी साइकिल का ही निकाला है।
हाफ साइकिल का नहीं निकाला है, पूरे का निकाला है। प्लीज चेक करो। इस क्वेश्चन में गलती नहीं करनी है भैया, बिल्कुल भी नहीं। आई मेंट पूरे ग्राफ। बेटा इसका क्या सेंस बना पूरे ग्राफ, वो तो आपका बढ़ता ही रहेगा ना ग्राफ आगे, वो तो ग्राफ तो आगे बढ़ ही रहा है, मतलब आई जस्ट गेव इट, वो एग्जाम में भी ऐसे ही देंगे, पूरा ग्राफ कैसे बनाएंगे, है ना। अच्छा अब RMS निकालो, चलो कोई बात नहीं, गलती एक्सेप्टेड की कुछ हो गया गड़बड़, अब तो RMS तो सही निकाल दो। टू सेकेंड इसलिए बेटा क्योंकि वन टाइम पीरियड में निकाला है मैंने एवरेज वैल्यू, ओके। आगे भी फिर तुम अगर हर टाइम पीरियड के बाद निकालोगे तो यही आएगा हर बार, उसमें कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। RMS सही से निकालो यार। Why you divided by two बेटा, क्योंकि इंटीग्रेशन डी टी है ना यहाँ पे, देखो इंटीग्रेशन डी टी का मतलब टोटल टाइम, ठीक है। अच्छा अब सोचूं मैं RMS का फॉर्मूला देखूं तो यार ये आई स्क्वायर का एवरेज कर रहा है, आई स्क्वायर का एवरेज, आई स्क्वायर का एवरेज। तो बच्चों आई स्क्वायर का एवरेज क्या होगा, I R M S is equal to root of integration I square D T upon total time T. अब मैं देखूं यार ग्राफ में अगर आई स्क्वायर वर्सेस टी बना दूं तो मजा ही आ जाए, क्या बोलते हो यार, आई स्क्वायर वर्सेस टी। तो उससे क्या होगा बच्चों, मुझे दिख रहा है कि तो सर कांस्टेंट थ्री एम्पियर है, तो यहाँ पे बच्चों नाइन आ जाएगा और बच्चों माइनस टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा। तो this is nine and this is four, please check करें, this is one, this is two. तो बच्चों मुझे बस ये एरिया लिखना है यार, क्या बोलते हो। अगर मैं यहाँ पे अंदर integration I square D T का मतलब ये एरिया लिख दूँ तो मेरा जो आंसर है वो बड़ा प्यारा सा लग रहा है और बड़ा खुशी खुशी मुझे दिख रहा है कि मेरा आंसर आने वाला है सिक्स पॉइंट फाइव एम्प्स। क्या बोलते हो भाई, आ रहा है क्या, मैच कर रहा है क्या आंसर किसी का? हाँ कर रहा है, कर रहा है। आठवीं क्लास के बच्चे भी आए हैं बेटा, आपको तो लॉलीपॉप होगी आपके पास, तो उसको लॉलीपॉप को यूज़ करिए और you know और कुछ और करिए यार, अच्छा काम करिए, अभी इंजॉय करो यार लाइफ, क्यों फालतू में फंस रहे हो। एट्थ नाइन टेंथ में ज़्यादा है ना, ज़्यादा वो सीरियस नहीं होने का, आराम से इंजॉय करो, फिर इलेवेंथ क्लास में पढ़ो, दो साल खूब इंजॉय करो पढ़ के, है ना, अभी असली वाला इंजॉय करो, ठीक है। हाँ तो अभी क्यों फंस रहे हो यार इन सब चीज़ों में भाई। देखो पता है क्या होता है, ये इंसान की नेचर है, इंसान से रुका नहीं जाता, जब जो करना है वो नहीं करेंगे, ठीक है, अभी पढ़ना है तो अभी पढ़ेंगे नहीं, और जब मस्ती करनी है तो मस्ती करेंगे नहीं। समझ में नहीं आता यार लोगों को, सम ये इंसान है ही इतना ट्रिकी यार, समझ ही नहीं सकते, ठीक है। तो देखो बच्चों एरिया जो है ना, मैंने आई स्क्वायर वर्सेस टी का ग्राफ बनाया, आई स्क्वायर वर्सेस टी का ग्राफ बनाया, तो आई स्क्वायर क्या है, थ्री का स्क्वायर बच्चों नाइन हो गया, और वो कांस्टेंट है ना यार, ठीक है। और बच्चों यहाँ पे माइनस टू का स्क्वायर फोर हो गया, तो ये फोर हो गया, तो area under I square versus T, बच्चों ये एरिया ही तो लिखना है यार, अब एरिया नहीं लिख सकते आप लोग रेक्टेंगल का और ये सब, हाँ ऐसे मत बोलो यार कि ये तो सर हम मतलब ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है, बट क्या है मेरा बाएं हाथ कमजोर है तो मैं गलत कर देता हूँ। अरे ये ऐसे थोड़ी चलेगा यार, हाँ ठीक है, चलो तो ये बच्चों ध्यान रखना, एक ऐसा अगर लल्लू सा क्वेश्चन आ गया एग्जाम में तो गलत नहीं होना चाहिए, है ना बेटा। अब इसको वापस से, अब ये इतना इजी क्वेश्चन है यार, अपने हिसाब से क्वेश्चन कर लेना। अब जैसे मैं एग्जाम्पल के लिए ऐसे लिख देता हूँ कि जैसे I is equal to three minus two times T दे रखा है और आपको एवरेज वैल्यू पूछ ली T is equal to zero से वन तक, तो बस आपको कुछ नहीं करना, I D T का इंटीग्रेशन में लिमिट रख दो जीरो से वन और इंटीग्रेशन डी टी का जीरो से वन इस तरह से कर लो, तो ये आ गया I mean, है कि नहीं। और I RMS क्या हो जाएगा बच्चों, root of three minus two T का स्क्वायर डी टी अपॉन इसका integration divided by D T. इसमें भी लिमिट्स वही जीरो से वन जीरो से वन रख दो। तो थोड़ी सी मैथ्स है, मैथ्स का फॉर्म यार, मैथ्स है यार, बाकी क्या है, ठीक है। चलो अब बच्चों हम चलते हैं राज की बात पे यार। ऐसी बात करने वालों में यहाँ पे जिसमें बच्चे जो कि मतलब सीरियसली नहीं समझते उस चीज़ को और फिर वो गड़बड़ कर देते हैं, है ना, गोल मोल कर देते हैं, ठीक है। तो बच्चों पूरा जो चैप्टर है ना alternating Current, इसको सॉल्व करने के लिए हम पूरी तरह से फेजर रिप्रेजेंटेशन पे जाएंगे। और फेजर मतलब होता है अपना बच्चों कॉम्प्लेक्स वेक्टर, ठीक है, कॉम्प्लेक्स वेक्टर। तो ये दोनों चीज़ें बच्चों है तो ये मैथ्स का ही पार्ट, बट हम इसका यूज़ यहाँ पे करते हैं क्योंकि इससे हमारी ज़िंदगी आसान हो जाती है। मैं उसका थोड़ा विजुअल फीलिंग भी दूंगा आपको, बट हमें ध्यान क्या रखना है। देखो रेजिस्टेंस फेजर जो है ना उसको आर फेजर ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, रेजिस्टेंस और एंगल जीरो। चुपचाप सुनते रहो बस, है ना। <clears throat> उसके बाद बच्चों दूसरा जो है, और मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि थोड़ा बहुत आपको ये चीज़ें पता है, जैसे ये होता है अपना कैपेसिटिव रिएक्टेंस, कैपेसिटिव रिएक्टेंस। तो ये बच्चों होता है one upon omega C angle minus pi by two, ठीक है। और बच्चों एक्स एल जो होता है that is called inductive reactance, inductive reactance. तो बच्चों ये क्या होता है, omega L angle pi by two. तो बच्चों ये बेसिकली क्या है ना, वेक्टर फॉर्मेट है। जैसे मान लो V is equal to V naught sine omega T दिया है बच्चों, तो वोल्टेज फेजर क्या हो जाएगा यहाँ पे, V naught angle zero. तो एक तरह से यहाँ पे जो फेज कांस्टेंट है ना वो आपका एक तरह से यहाँ पे एंगल में आ जाएगा। ओके, प्लीज रिमेन फोकस्ड। इसका मतलब पाई बाय टू का मतलब कि सर अगर ये डॉटेड लाइन आपकी एक्स है तो पाई बाय टू का मतलब ये जो वेक्टर है that is making an angle 90 degree with the positive X axis. Okay, और बच्चों फेजर के साथ खास बात यह है कि इसका वेक्टर एल्जेब्रिक ऑपरेशन होता है, मतलब वेक्टर एडिशन और वेक्टर सब्ट्रैक्शन होता है। वेक्टर मल्टीप्लिकेशन और वेक्टर डिवीजन नहीं होता, वो होता है कॉम्प्लेक्स नंबर का यूज करके। तो मजेदार चीज देखो, तो इसमें बच्चों एडिशन और सब्ट्रैक्शन के लिए तो वेक्टर यूज कर लेते हैं हम, और मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के लिए बच्चों कॉम्प्लेक्स नंबर यूज कर लेते हैं। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। तो अगर मैं मान लो दो फेजर्स को आपको समझा देता हूँ, जिससे आप कभी गलती नहीं करोगे, मजा ही आ जाएगा आपको लाइफ का। तो इसमें बच्चों क्या होता है, जैसे मान लो R phasor plus X L phasor कर रहा हूँ मैं, तो क्या हो गया ये, ध्यान से सुनते रहना यार, बार बार रिपीट करने वाली चीज़ नहीं है। तो ये हो जाएगा R angle zero plus omega L angle pi by two. तो मैंने क्या बोला कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन के लिए तो यूज़ करो वेक्टर, चुपचाप देखते रहो यार, जितना टाइप करोगे ना उतना कम समझ में आएगा, है ना। मैं बंद कर देता हूँ टाइपिंग ही, तो मतलब ये ध्यान से फोकस कर लो यार, सब चीज़ें बता रहा हूँ, चारों चीज़ें, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। तो मैंने क्या बोला, एडिशन और सब्ट्रैक्शन के लिए वेक्टर का इस्तेमाल करो। तो ये क्या हो गया बच्चों, आर, और यहाँ पे क्या हो गया, ओमेगा एल, ठीक है। तो इन दोनों का बच्चों वेक्टर सम क्या होगा, root of R square plus omega L का स्क्वायर, ठीक है। और ये एंगल बच्चों जो भी फाई है वो अपन निकाल लेंगे, tan phi is equal to omega L divided by R. Same तरीके से बच्चों आप R phasor minus XL phasor कर सकते हो। तो मैं अब लिख नहीं रहा पूरा, मैं ऐसी डायग्राम से समझा रहा हूँ। तो बच्चों माइनस मतलब यहाँ पे क्या हो गया, ओमेगा एल नीचे आ गया, और फिर तुम इसमें यहाँ पे रिजल्टेंट कर देना तो उससे आ जाएगा। मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में क्या होगा बच्चों, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में अब जैसे R phasor into omega L phasor करना है या एक्सएल फेजर बोल दो इसे, तो कॉम्प्लेक्स नंबर में क्या होता है, आप आर्ग्यूमेंट्स को ऐड कर देते हो, उस तरह की चीज़ें करते हो ना, तो वही चीज़ करनी है। तो ये हो जाएगा R naught R into R into omega L, और बच्चों एंगल ऐड कर दो, एंगल जीरो और ये माइनस ये पाई बाय टू, तो ये हो जाएगा zero plus pi by two, है ना। इस तरह से कर दो कॉम्प्लेक्स नंबर का इस्तेमाल करके। और सिमिलरली बच्चों डिवीजन में क्या करोगे, एंगल्स को माइनस कर दो, तो R phasor upon XL phasor क्या हो जाएगा, R divided by omega L, और एंगल हो जाएगा zero minus pi by two, that will give you minus pi by two. समझ गए? प्लीज चेक करो यार, बस इतना समझ गए अगर तो मजा आने वाला है, अगले पंद्रह मिनट में अपन मचा ही देंगे। और बच्चों ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब थोड़े से एडवांस लेवल की बातें करेंगे ना अपन मेंस के बाद, तो उसमें बच्चों पैरेलल आरएलसी सर्किट भी आते हैं गंदे क्वेश्चंस में, तो वहां पे फिर अपन ये जब लगाएंगे ना तो खैट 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 बड़े प्यार से होते हैं क्वेश्चन सॉल्व, है ना, मजा आ जाता है उसमें करने में। तो ये अपन यहाँ पे एब्सोल्युटली फैंटास्टिकली इंपॉर्टेंट स्लाइड है, है ना। हाँ, तो इसको बच्चों हम यार, और अब मैं इसको यूज करता रहूंगा, तो आप में से जिन थोड़े बहुत बच्चों को बाउंसर की तरह निकल गया वो पुल करना सीख लेंगे पंद्रह मिनट में यार, पंद्रह मिनट में पुल करना सीख लेंगे। बस देखते रहो तुम, देखो मेरी स्पीड देखो अब यार, तुम्हें ऐसा लगेगा कि आज तो सर आपके अंदर कोई माता आ गई है ना, और वो सही में यार, मतलब आज मैं बहुत अमेजिंगली इसमें सब कुछ बताने वाला हूँ क्योंकि मुझे पता है कि कितना इंपॉर्टेंट है। तो V naught sine omega T को बच्चों फेजर फॉर्म में लिखना है, आप बस देखते रहो यार, आप बस देखते रहो, आपको फील आ जाएगी। और ये रेजिस्टेंस है बच्चों, तो अपन क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, अरे यार ओम्स लॉ लगाएंगे मजेदार वाला। ओम्स लॉ क्या होता है यहाँ पे, current phasor is voltage phasor upon जो भी अपना नेट रेजिस्टेंस होता है ना उसको बोलते हैं इंपिडेंस, ठीक है, इंपिडेंस। तो बच्चों यहाँ पे बस धड़ाधड़ ये लगाते रहेंगे हम, देखो क्या मजेदार चीज आती है। तो करंट फेजर क्या हो गया, V naught angle zero upon R angle zero, बस देखते रहो यार, ये फिक्स है आर एंगल जीरो पीछे बताया मैंने, तो V naught upon R angle zero. तो बच्चों करंट आ गया, अब मैं इसको कन्वर्ट कर लूँ साइन फंक्शन में, तो ये आ गया साइन ओमेगा टी, मतलब जो वोल्टेज जैसा फंक्शन आ रहा है वैसे ही करंट आ गया। तो इसीलिए बोलते हैं बच्चों current and voltage are in phase, ये बोलते हैं, घमंड बिल्कुल भी नहीं है, देखते रहो यार।
Current and voltage are in phase. Next बच्चों प्योरली इंडक्टिव। यार देखो इतना बढ़िया तुम्हें मजा आ जाएगा, जो काम की चीज़ है वो सारी बता रहा हूँ मैं, आपको लगेगा कि ये तो हलवे की तरह सर आप क्या कर क्या रहे हो आप ये, है ना। प्लीज़ आप देखते रहो। देखो इसमें करंट फेजर फिर से वही ओमिक एक्सप्रेशन आ जाएगा, V phasor upon impedance that is the net resistance. ये आ गया V naught angle zero. Please just remain focused. Omega L पीछे लिखा था मैंने, याद रखना है, भूलना नहीं है। और जैसे ही आप पुट करोगे खट खट खट, और यार माइनस फाइव टू आ गया। तो करंट क्या हो गया बच्चों, V naught upon omega L sine omega t minus pi by two. इसका मतलब V leads current, V leads current by pi by two. ये हमें यहाँ पे ध्यान रखना है और ये बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है। Please check, is it okay? यार बेटा केपी यही तो देखना, मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ। यहाँ पे मैंने zero minus pi by two लिया, माइनस पाई बाई टू आ गया, और फिर साइन फंक्शन में चुपके से माइनस पाई बाई टू लिख दिया। समझ में आ गया सबको? यार पंद्रह मिनट में पूरा चैप्टर निपटा देंगे अपन, बस तुम देखते रहो, एंजॉय करो सिर्फ। समझ में आ रही है ये बात? किसी को कोई डाउट? मजा आ गया? Next purely capacitive, oh my god. और उसके बाद अपन फिर यार सब एक साथ करेंगे ना तो आपको ऐसा लगेगा कि ये सर आपने तो पूरा चैप्टर ही पढ़ा दिया। अब ऐसे ही है यार, अब क्या करें, तुम पढ़ी ऐसे यार, मैं तारीफ तो क्या करता ही नहीं हूँ कभी, और घमंड तो है ही नहीं, बट अब कभी कभी ठीक है। तो one upon omega C angle minus five by two बोला था पीछे, याद रख लो। तो ये तो आ गया अपना जो भी मैक्सिमम करंट है, angle pi by two, and oh my god over here current leads V by pi by two. Check करो, क्लिक हो गया होगा। अब बच्चों देखिए, अब सी आर सर्किट देखते हैं जिसमें दोनों हैं। देखो क्या होता है, जब तक आप खुद से नहीं करोगे ना आप अटकोगे, तो इसीलिए एक बार मैं कर रहा हूँ ना, अब आप बाद में अपने आप करना। प्लीज चेक करो यार, सी आर और बाकी सब वही है, V naught sine omega t, है ना। लीड या लैग, अबे लीड करेगा ना करंट, पाई बाई टू आ गया प्लस में, तो यहाँ पे जब करंट लिखोगे आप तो क्या बनेगा ये, यार पूरा ही लिखवाओगे क्या यार, है ना, कुछ तो कर लो अपने आप, क्या बोलते हो यार, है ना। Current leads, now please check, this is important, जब दोनों के कॉम्बिनेशन आते हैं दिस इज इंपॉर्टेंट। तो करंट फेजर बच्चों कितनी मस्ती से लिख रहा हूँ मैं, आप समझ सकते हो मेरी रेट, जो रेट है रेट लिखने की वो कितनी ज़्यादा है। अब जब बच्चों मैं इंपिडेंस लिखूंगा ना, impedance is vector sum of these two, तो ये होगा बच्चों R angle zero plus one upon omega C angle minus five by two. Check करो यार, बहुत ही प्यारी चीज़ लिखी है। और मैं वेक्टर एडिशन करने वाला हूँ, अब मज़ा ही आ गया देख के। अब मेरे को समझ में आता है कि ये पैरेललोग्राम लॉ इतना क्यों इंपॉर्टेंस के साथ पढ़ाया जाता था। बोलते थे मैथ्स का पार्ट है, बट physics में क्यों अलग से पढ़ाते थे।
ये बच्चों आ गया net, that is root of R square plus one upon omega square C square. ये एंगल हो गया फाई। देखना ध्यान से मैं कैसे लिख रहा हूँ इसे, इतना सब मैं आपके लिए इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप सब इसमें एक्सपर्ट बन जाओ, और फिर जब क्वेश्चंस करें ना हम तो इतना जल्दी करें आंसर इसके निकालें कि आपको लगे सर मज़ा ही आ गया। प्लीज़ चेक करो, एंगल माइनस फाइव। तो बच्चों ये जो टर्म है ना V naught upon this, this is nothing but the maximum current. और यहाँ साफ साफ दिख रहा है बच्चों कि ये जब ऊपर जाएगा ये बन जाएगा प्लस फाइव। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ current leads voltage by phi. Please check करो, where tan phi is equal to one upon omega C divided by R. One upon omega C को प्यार से बोलते हैं हम कैपेसिटिव रिएक्टेंस। चेक करो यार, समझ में आ रहा है क्या? क्योंकि जब हम एलआरसी पे चलेंगे तो आपका यूरेका मोमेंट आ जाना चाहिए कि अब सर आप कोई भी क्वेश्चन दे दो हम गलत नहीं कर सकते। ठीक है, प्लीज चेक करो। एलआर सर्किट को कर लेते हैं। इसमें अब डायरेक्टली अब मैं सीधा सीधा लिखता हूँ, है ना, मतलब मैं अब इसमें चाह रहा हूँ कि अब आपको समझ में ही आ जाए। प्लीज़ चेक करो, अब मैं सीधा लिख रहा हूँ, ठीक है, अब मैं टाइम पास नहीं कर रहा इसमें यार। We not upon इसका क्या आने वाला है impedance, R square plus omega L square, है ना, और इसका एंगल क्या फंसने वाला है, माइनस फाइव। तो हम यहाँ लिख देंगे V leads, V leads I by phi. और टेन फाइव क्या हो जाएगा बच्चों, इसमें कैसा वेक्टर ट्रायंगल बनेगा, राइट में आर और बच्चों नीचे आ जाएगा ओमेगा एल। तो टेन फाइव क्या बनेगा यार, टेन फाइव बन जाएगा omega L divided by R. Please check करो यार। आखिरी आज का फंडा पे आ जाएं। अब ये हो गया अगर बच्चों आपसे अपने आप, तो आपने मचा डाला चैप्टर, कुछ नहीं बचा फिर इसमें, ठीक है, कुछ भी नहीं बचा। सीरीज एलसीआर पे भर भर के सवाल आते हैं और हम क्या करते रह जाते हैं, हम करते रह जाते हैं दूसरे चैप्टर, क्योंकि ये तो यार चुपके से निकल जाता है, alternating Current तो कहीं आता ही नहीं है। हम फंसे रहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, रोटेशन में, और पूछ चुपके से इस पे लेते हैं। तो अब देखो बच्चों, मैं प्यारा सा इसका सोल्यूशन जो लिख रहा हूँ, आपको मज़ा आ जाएगा देखकर। Please see, R angle zero, impedance omega L angle pi by two plus one upon omega C angle minus pi by two. इसका जो वेक्टर फॉर्म बनेगा बच्चों वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आर हो गया राइट में, ओमेगा एल हो गया ऊपर, और बच्चों वन अपॉन ओमेगा सी हो गया नीचे। अपन मान लेते हैं ओमेगा एल बड़ा है, मतलब मैग्नीट्यूड में, तो बच्चों यहाँ पे क्या आ जाएगा, omega L minus one upon omega C, और इनका बच्चों जो वेक्टर सम आएगा वही हमारा इंपिडेंस है, root of R square plus omega L को लिख देता हूँ एक्सएल माइनस एक्सी का स्क्वायर। क्या मजेदार चीज है यार, अपन ने एक गंदे से गंदे से फेजर फॉर्म को, मतलब जो कि अजीब सा फॉर्म होता है sinusoidal second order differential equation, कितने प्यार से कर दिया है विद इन फाइव मिनट्स, ठीक है।
आप मेरी तारीफ कर सकते हो बट मेरे को घमंड बिल्कुल भी नहीं आएगा, है ना, दैट इज फॉर श्योर, ठीक है। और तारीफ ना भी करो तो कोई बात नहीं, मुझे आपकी फीलिंग्स समझ में आ जाती हैं, है ना। तो ये बच्चों आ जाएगा current is equal to this omega t minus phi, where this angle is nothing but phi, और टेन फाई आ जाएगा बच्चों omega L minus one upon omega C divided by R. और बच्चों इसी में कॉस फाई जो होता है, कॉस फाई को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, लेट मी सी कितने बच्चे जगे हैं कितने बच्चे सो गए, पता चल जाएगा मुझे। ये होता है नेट इंपिडेंस। तो बच्चों कॉस फाई आर बटा जेड, आर बटा Z, what is this cos phi called? This is called power factor. Good job. तो power फैक्टर बोलते हैं बच्चों आर बटा जेड को। तो ये बस ध्यान रख लो, ये हो गया करंट का formation, this is nothing but I naught. और बच्चों इसको देखकर अगर आपको फील नहीं आई तो फिर पता नहीं किस में आएगी, राइट। तो ये has, you have to understand the beauty of this what we have done, और बहुत ही जोरदार चीज़ की है। अब मैं एक बार आपसे यू नो चेक करता हूँ कि आपको आई होप दिस इज, हाँ power फैक्टर के बारे में हम डिस्कस करेंगे आगे, बस ये नाम इंपॉर्टेंट था। मैं चेक करता हूँ कि आपको कितना समझ में आया। लेट मी चेक। तो ये अगले पेज पे कर रहा हूँ, एक वीडियो दिखा रहा हूँ। Let me check, let me check, oh my god. तो बच्चों ये ज़रा डायग्राम देख के, जो भी ये वीडियो चल रहा है उसको देख के बताएं कि ये एलसीआर सर्किट का है, ये आरएल सर्किट का है, ये आरसी सर्किट का है, क्या है ये? मतलब अगर आपको ये फोटो, ये मतलब वीडियो दिख, दिख रहा है कि कैसे ये चल रहा है, इसमें current is represented by red, इसमें voltage is represented by green. और मैं फिर से आपके लिए चला देता हूँ जिससे आपको दिक्कत नहीं हो समझने में। तो बच्चों ये क्या हो रहा है, मतलब ये किस सर्किट का रिप्रेजेंटेशन है? हाँ, क्या ये एलसीआर है, ये एलआर है, ये आरसी है, क्या है ये? हाँ, तो अगर हम बच्चों ध्यान से देखें, बहुत सारे बच्चों का आ गया रिप्लाई। मैं ध्यान से अगर देखूं बच्चों तो इसमें वोल्टेज इज लीडिंग करंट, ये तो मुझे दिख रहा है, वोल्टेज इज लीडिंग करंट कितने एंगल से, let me check, oh my god this seems to be 90। अरे यार ये तो 90 लग रहा है यार। अबे लीड करता हुआ कौन है? अरे तो जो पहले निकल गया, जो पहले निकल गया किसी पॉइंट से और बाद में दूसरा आ रहा है, तो ये लीड हो गया ना यार। तो डेफिनेटली ई लीड कर रहा है आई से। तो बच्चों ये कौन सा सर्किट को रिप्रेजेंट कर रहा है? क्या ये एलसीआर है? मुझे तो यार ये एलआर सर्किट लग रहा है। हैं? एलआर सर्किट में ही तो होता है कि current lags voltage by 90 degree. क्या बोलते हो यार? हैं? या ओनली एल, ओनली एल है, ओनली एल या ओनली सी, ये भी तो ऑप्शन हो सकता है। 90 डिग्री है या 90 डिग्री से कम होता तो फिर एलआर होता। क्या बोलते हो? सिर्फ एल। हाँ, देखो 90, देखो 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 tan फाई की वैल्यू हमने लिखी थी, बट इसमें फाई तो यार 90 डिग्री हो गया ना, तो इसका मतलब तो यार इसमें आर होगा ही नहीं। अगर ये 90 डिग्री है दोनों के बीच का, जो कि लग रहा है, देखो देखो ध्यान से, ये 90 डिग्री, एग्जैक्ट 90, तो बच्चों इसका मतलब E is leading current by 90 degree. तो ये तो बच्चों परफेक्टली एक ओनली इंडक्टर वाला सर्किट हो गया, क्या बोलते हो, ओनली इंडक्टर। तो अगर आपको बच्चों इस तरह का क्वेश्चन बन के दिखे तो आपके दिमाग चलना चाहिए, है ना, कि मतलब ओनली 90 डिग्री, मतलब ओनली एल वाला सर्किट है, क्योंकि परफेक्टली एंगल दोनों के बीच में 90। मैं आपको पीछे दिखा दूँगा वर्किंग, पहले ये समझ लो जो मैं इस वीडियो के थ्रू दिखाना चाह रहा था। तो बच्चों इसमें क्या होता है, ध्यान से देखना, ये अगर वोल्टेज के लिए है ना, तो वोल्टेज का Y component is given by this point, and वो हम फेजर के थ्रू यूज करते हैं, ठीक है। करंट का बच्चों Y component is used over here. मैं एक बार पीछे जाके देखो ना यार, इसको देखो, एनालिसिस ऑफ प्योरली इंडक्टिव देखते हैं, तो voltage leads current by pi by two, voltage leads current by pi, तो यही तो हो रहा था उस वीडियो में यार, क्या बोलते हो, यही तो हो रहा है इस वीडियो में कि वोल्टेज जो है वो लीड कर रहा है करंट को, voltage is leading current by pi by two. तो ये तो प्योर इंडक्टर वाला ही रिप्रेजेंटेशन है। अगर सिर्फ रेजिस्टेंस होता तो एल और आर बिल्कुल फेज में होते, वो साथ साथ घूम रहे होते, ठीक है। तो बच्चों I hope this is a little bit you know making some sense to you कि कैसे फेजर में होता है, कैसे वो रोटेटिंग वेक्टर है और कैसे आप उनका प्रोजेक्शन लेते हैं, है ना। What is phi? Phi is the phase constant, है ना, phase constant between current and voltage, current और वोल्टेज के बीच का फेज कांस्टेंट। नाउ जब पाई बाय टू लिखता हूँ sine omega t plus pi by two, बिल्कुल वही है, एंगल पाई बाय टू का मतलब वही है। क्या क्या ध्यान रखना है फिर से लिख देते हैं। इंपिडेंस, इंपिडेंस क्या होता है भाई, इंपीडेंस, इंपीडेंस होता है root of R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। भूल नहीं सकते यार, ये भूल डाला तो चैप्टर को है ना भूल जाओ फिर आप, कोई मतलब ही नहीं है। टेन फाई, टेन फाई क्या होता है भाई, जो पीछे लिखा था इसको रट के बैठना है, XL minus XC divided by R, oh my god. और कॉस फाई, कॉस फाई क्या होता है बच्चों, आर बटा इंपिडेंस। ये तीनों फॉर्मूले तो रटे हुए होने चाहिए। अच्छा रेजोनेंस की कंडीशन क्या होती है, resonance, resonance, resonance is when, resonance is when current is maximum, impedance is minimum. ये तो मैं देख भी नहीं रहा कि यार तुम लोग बता ही दोगे क्या होता है। तो एक्सएल बराबर एक्ससी है ना, तो omega L is one by omega C, तो ओमेगा आ जाएगा बच्चों one by root L C. This is the resonance frequency, ये ध्यान रख लेना, इंपॉर्टेंट।
हाँ, क्वालिटी फैक्टर भी बताऊंगा आगे, बस इसको खत्म करें अब, है ना। लेट अस सी। तो power का फॉर्मूला बच्चों, एवरेज power, एवरेज power ये होता है I R M S into V R M S into cos phi, है ना। फाई बच्चों इसमें phase difference between current and voltage है। Phi is phase difference between, अब यार सबको कुछ ना कुछ बोलना जरूरी है क्या कि भाई सर इसको कॉस फाई को power फैक्टर बोलते हैं तो फाई उसको भी बोलना है, ऐसा कुछ नहीं है। Between current and voltage. XL और एक्ससी, अबे यार तुम लोग यार खतरनाक ही हो यार। एक्सएल होता है ओमेगा एल और एक्ससी होता है वन अपॉन ओमेगा सी। जागरूक बनो बेटा, जागरूक, ठीक है। तो एवरेज power का ये फॉर्मूला ध्यान रखो। एक बैंडविड्थ होता है, बैंडविड्थ, बैंडविड्थ किसी ने याद किया क्या बैंडविड्थ? यार याद रख लो बस फॉर्मूला, दिमाग मत लगाना। आर बटा एल लिखूं या एल बटा आर लिखूं, बताओ जल्दी से। बैंडविड्थ क्या होता है? बैंडविड्थ, और उसके बाद क्वालिटी फैक्टर, क्यू फैक्टर, ये पता है? चेक करो फटाफट। Is it okay? One by R root L by C, याद रख लो यार ये, है ना। हाँ ठीक है, ऋषि सही बोल रहा है। तो अगर ये फंस गया तो आ गया, और अगर नहीं फंसा तो जय माता दी, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। क्या होता है ये अब अपने आप पढ़ लेना, है ना। वैसे मैं ग्राफ के थ्रू बता सकता हूँ, चाहे आ ही गया तो। ग्राफ में क्या होता है बच्चों, power जो है वो ओमेगा के साथ वेरी करता है, ठीक है, ऐसा कुछ होता है ग्राफ। तो मैक्स power आती है ओमेगा आर पर। तो अगर हाफ ऑफ मैक्स power ले लेना ये पॉइंट्स, तो हाफ ऑफ मैक्स power ले लें तो दो फ्रीक्वेंसी मिलती हैं, उन्हीं दोनों का डिफरेंस क्या होता है बच्चों, बैंडविड्थ। कोई मतलब नहीं है यार, बैंडविड्थ अगर यूज़ होगा ना तो तुम्हें फॉर्मूला पता होना चाहिए, बाकी अपना इंग्लिश लैंग्वेज वाली डेफिनेशन तुम पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और क्यू फैक्टर बताती है कि चोंच कितनी शार्प है। अगर चोंच शार्प है तो क्यू फैक्टर इज गुड, अगर चोंच डल सी है तो फिर Q factor is not good. मतलब ऐसा जो ग्राफ है ना उसका क्यू फैक्टर मज़ेदार नहीं होगा, और ऐसा अगर ग्राफ है इस तरह से चोंच इस तरह से जो बन रही है तो फिर उसका जो क्यू फैक्टर है वो अच्छा होगा, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। तो इस तरह से। What is omega, don't ask बेटा, तुम पक्का इलेवेंथ के हो, है ना। ओमेगा क्या है? प्रीवियस स्लाइड बेटा, इसमें कुछ भी नहीं है ऐसा, एवरेज power का फॉर्मूला है जिसको हमें ध्यान रखना है। अब सवालों पे आते हैं यार, सवाल करो अब, ठीक है। Take it as a challenge कि जो जो बताया उसके ऊपर सवाल करना है। क्या बताया मैंने, याद करो। जेड का फॉर्मूला याद रखना है, tan phi, cos phi, power factor, phasors का यूज करना है, फेजर्स, ठीक है, फेजर्स का यूज करना है।
अबे ये वो वाला बैंडविड्थ नहीं है यार जो तुम्हारा बैंडविड्थ है। If omega one and omega two is given find. अबे एक क्वेश्चन करो ना यार बच्चों। I am ten student, can I study it? No, not at all. जाओ और आराम से सो जाओ यार, पौने दस हो गई, अब जाओ, सोने का टाइम हो गया है, जल्दी से जाओ। This is meant only for twelfth class students and dropper. बाकी दसवीं के बच्चे यार आराम से पोगो वोगो देखो। अभी क्या इस टाइम पे वो नहीं आता कि हनी बनी, जाओ हनी बनी देखो जाओ, है ना, पुरानी बातें याद करो बेटा। सारी स्लाइड्स में जो भी चीज़ें हैं ना सब मिल जाएंगी, डोंट वरी अबाउट इट, ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी, है ना। अब सवाल करते हैं, इलेवेंथ के लिए लाइव सेशन बड़े जल्दी चालू होंगे, so you can keep yourself updated on the dashboard, don't worry. Sir you are really funny, don't, okay thank you for the compliment. <laughs> तो बच्चों अब देखो ये क्वेश्चंस अपन बड़े प्यार से डिस्कस करेंगे, है ना, क्वेश्चंस बड़े प्यार से डिस्कस करेंगे क्योंकि असली जो राज छिपे हैं वो क्वेश्चंस के थ्रू देखते हैं। क्योंकि यार ये JEE में आए हुए क्वेश्चन है तो हम सोचते हैं कि यार ऐसे क्वेश्चन थोड़े से मुश्किल होंगे, सोचते हैं क्या है। तो एसी वोल्टेज सोर्स लगा दिया तो मतलब एसी का क्वेश्चन है, और रेजिस्टेंस जो है वो सीरीज में लगा हुआ है इसके, और इलेक्ट्रिक बल्ब भी है, मतलब आरसी सर्किट हो गया। तो बच्चों इंपिडेंस क्या हो गया इसका, root of R square plus X C, that is one upon omega C square, है ना। तो when omega is increased, omega बढ़ा दिया तो ओवरऑल ये कम हो गया, तो कम हो गया impedance. Total impedance is increase, total impedance is unchange. तो ये ए और बी तो नहीं हो सकता यार। अबे ए कैसे आ गया, घमंड तो खैर है ही नहीं बच्चों, ये नहीं हो सकते दोनों। अब बताओ देखो करंट, मतलब आप power देखते हैं, power फैक्टर, power फैक्टर क्या, एवरेज power, एवरेज power का फॉर्मूला हमने पीछे लिखा था, V R M S I R M S cos phi, है कि नहीं। तो हमें पता है बच्चों कि वी आर एम एस को मैं लिख सकता हूँ, या आई आर एम एस को लिख देता हूँ V R M S upon Z, तो हो जाएगा वी आर एम एस का स्क्वायर बटा जेड, और कॉस फाई होता है बच्चों आर बटा जेड, तो जेड स्क्वायर आ गया और जेड कम हो रहा है, तो ये अगर डिनोमिनेटर कम होगा तो न्यूमरेटर बढ़ गया overall, therefore the bulb glows brighter. अब होता क्या पता है क्या, मैं आपको एक राज की बात बताता हूँ। ये बच्चे है ना जनरली पकड़ लेते हैं सी, बट उनका जो आ, उनका जो वर्जन होता है ना, उनका जो वर्जन होता है कि सी क्यों है वो गलत होता है। इसका मतलब ये नहीं है बच्चों आप सोच लो कि अगर जेड कम हो गया तो मतलब सर खत्म, फिर तो रेजिस्टेंस कम। बच्चों आपको ये ढंग से देखना पड़ेगा कि power जो है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, है ना। ये बिल्कुल अपन उस तरह से नहीं सोचेंगे कि I square by Z type का फंडा है वो power में, ऐसा नहीं है। आप देखो तो किस तरह से फंडा बन रहा है, उसमें रेजिस्टेंस भी इन्वॉल्व हो रहा है ना, तो जस्ट बी केयरफुल, ठीक है, ध्यान रखना है इस बात का। नाउ अगला सवाल, प्लीज ट्राई।
प्लीज़ करें सारे वो क्वेश्चंस जो कि आपको आने चाहिए वो हम डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपको ये सब आते हैं तो आप मेंस के लिए फुली प्रिपेयर्ड हो। मेरा पूरा आशीर्वाद है आपसे कि कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा alternating Current का तो आपसे खट हो जाएगा, है ना। एलसी ऑसिलेशन बच्चों बहुत ही ईजी है यार, खुद से देख लेना, सवाल आते नहीं है उस पर, है ना। Omega equal to one by root L C से वो ऑसिलेट करता रहता है एनर्जी, तो it's not that big a deal. और करंट और चार्ज जो है बच्चों pi by two phase difference में चलता रहता है, तो ऐसा कुछ है नहीं उसमें। अगर आपको ऐसा लग रहा हो ना, और क्वेश्चन एक आध जो आए हुए हैं बहुत पहले तो उनको देख लो, बट जो फोकस हमारा है आज वो इस पर है जो जिन पे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे है ना ट्रांसफार्मर में भी यार एक ही फॉर्मूला है, स्टेप डाउन और स्टेप डाउन अप में, है ना। नंबर ऑफ टर्न्स का ratio is nothing but, uh, voltage induce उसका जो रेशियो है, तो मतलब ऐसा कुछ है नहीं, तो please do go through them. But मेरे हिसाब से जो फोकस है अपना आज की क्लास में, जो अब क्लासेस हो रही है ना, उसमें we are focusing more on the concept जिसमें क्वेश्चन आते हैं। तो हमने कुछ एनालिसिस किया है कि भाई इन इन टॉपिक से ज़्यादा सवाल आते हैं, तो उस पर हम फोकस करेंगे। यार इतना बड़ा है नहीं क्वेश्चन, तुम अगर क्वेश्चंस की फीलिंग्स को समझो ना तो it's not that big a question. मैंने ऑप्शन तो दिया ही नहीं है, है ना। तो ऐसा कुछ खास क्वेश्चन है। सीरीज lcr circuit है, 200 ओम रेजिस्टेंस है और एसी सोर्स दे रखा है, ओमेगा और वी दे रखा है। When the capacitance is removed, current lags the voltage. When the inductance is removed, current leads the voltage. Calculate the current in LCR. फटाफट करो यार मयंक, बहुत बढ़िया यार बेटा, बट सही नहीं लग रहा यार आंसर। आई थिंक जीयू का सही है बेटा, जो आंसर दे रहे नाम भी लिख देते जाएं तो थोड़ा सा मुझे आइडिया रहेगा। ये एलसीआर है, एलसीआर है। एक बार आपने हटाया कैपेसिटेंस को तो वो एलआर बन गया, एक बार आपने हटाया इंडक्टर को तो वो आरसी बन गया। हाँ, दसवीं का बच्चा कोई नहीं पूछेगा यार डाउट कि सर ये बड़ा सही चीज़ है यार, ये पढ़ते हैं आज। वो वाले बच्चे प्लीज़ यहाँ से जाएं, है ना। और मैं अलग से जब क्लास होगी ना इलेवेंथ की, तब आपके साथ खूब एंजॉय करूँगा। मैं तो वेट कर रहा हूँ कब इलेवेंथ की क्लास चलो, धमाक धमाका मचा दूंगा, है ना। मतलब इतना मज़ा आने वाला है यार इलेवेंथ की क्लास में, ultimate, it will be ultimate fun, right. You can all feel my feelings as well कि हाँ सर मज़ा तो आएगा आप लोगों के, आपके साथ पढ़ने में। तो मैं बहुत ईगरली वेट कर रहा हूँ कि कब इलेवेंथ के बच्चे आएंगे और उनको भी पढ़ाने का मौका मिलेगा, तो बड़ा मज़ा आने वाला है उनके साथ। तो बच्चों ध्यान से देखें, ध्यान से देखें, फोकस करें अब। तो बच्चों इसमें you know जब मैंने कैपेसिटर हटा दिया तो current lags behind the voltage, मतलब ये जो फाई है उसमें tan फाई बन गया बच्चों XL divided by R, right, and phi is given sixty, तो हो जाएगा tan सिक्सटी। सिमिलरली बच्चों, और यहाँ एक्सएल आ गया रूट थ्री आर। सिमिलरली हम क्या बोल सकते हैं कि जब आ, जब आपने जब आपने आपने सर कैपेसिटर हटा दिया तब भी सर ऐसी इक्वेशन बन जाएगी tan phi is equal to X C बटा आर. तो एक्स सी आ गया सर रूट थ्री आर। इसका मतलब एक्सएल और एक्सी सेम आ गए, तो मजा ही आ गया ये तो, क्योंकि इंपिडेंस क्या होता है बच्चों, root of R square plus XL minus XC का स्क्वायर। तो ये तो बच्चों चुपचाप करोगे अगर आप फॉर्मूला याद रख के, तो आर आ गया। तो इसमें सिंपली करंट क्या हो गया बच्चों, V divided by Z, which is nothing but V divided by R. Oh my God, V is given as 200 and R is, R is also 200. तो इसका आंसर आ गया बच्चों 1 एम्पियर ओनली। ओहो, ये तो रेजोनेंस वाली कंडीशन थी। अरे यार बच्चे बताए, इसलिए मैं कहता हूँ डोंट जज a book by its cover, है ना। वैसे एक बहुत पुरानी कहावत है, इसमें कुछ नया नहीं है, बट क्वेश्चन की लेंथ देख के आप क्वेश्चन की डिफिकल्टी को मत जज करो। इस तरह के क्वेश्चन आने ही है मेंस में, 100% गारंटीड है, ठीक है, कि ऐसे लंबे चौड़े क्वेश्चन बनाएँगे और लल्लू सा सोल्यूशन है उसका। अब ध्यान भी रखना कि ऐसा अगर लल्लू सा क्वेश्चन है जिसमें सेम एंगल से पहले लीड कर रहा है और लैग कर रहा है, इस तरह की लैंग्वेज है, तो यार याद रखना। गुड जॉब नानी, जिनका अच्छा था वेरी गुड, और जिनका नहीं था, जिनका सही नहीं था वो ध्यान रखें। नेक्स्ट, घमंड बिल्कुल भी नहीं है यार, घमंड नहीं है यार, घमंड बिल्कुल नहीं है ना। आप जितना तारीफ करना चाहें कर लें, घमंड आ नहीं सकता। नेक्स्ट सवाल करें, अगेन JEE क्वेश्चन। इनफैक्ट आप देखेंगे तो alternating current is not one of the favourites जिसमें से पूछते हैं सवाल, बट जब पूछते हैं तो वो डुएबल होता है। गुड जॉब अनुराग, बहुत बढ़िया, है ना। जब पूछते हैं तो बड़ा प्यारा सा सिंपल सा, और ये इंटीजर टाइप है, मेरे को इंटीजर आंसर देना है यार, integer type question. Let me see how many of you get the correct answer. अगर इसमें लीड लैग, हाँ लीड लैग एंगल अगर इक्वल है तो एक्सी बराबर एक्सएल कर सकते हो, अगर उसमें सिर्फ आर एल और आर सी है तो। <laughs> यार एक तो मेरी क्लास में पता है पर्सनल कमेंट्स बड़े आते हैं, मैंने ऑब्जर्व किया कि मेरी क्लास में बच्चे बड़ा फ्रीडम महसूस करते हैं कि आज सर से पूछेंगे कि आज सर इतना चमक क्यों रहे हैं, है ना। ऐसा कुछ लगता है मुझे कि बच्चे ऐसा फील करते हैं कि you know सर आपसे ही तो बात कर पाते हैं हम इतना फ्रीली, है कि नहीं। टाइम कांस्टेंट क्या है बेटा, आरसी होता है। आरसी सर्किट में टाइम कांस्टेंट इज, जैसे मैंने कल भी बताया था ना, lr circuit की तरह होता है, तो time constant is R into C. फटाफट बताओ यार, ठीक है। कल हमने डिस्कस किया था, उसी तरह का होता है ना चार्जिंग और डिस्चार्जिंग। ग्रेट जॉब नानी, अच्छा लग रहा है मुझे कि अगर तुम लोग, अरे यार देखो मैंने क्या बोला, 10 मिनट में मैंने हर इक्वेशन निकाल दी आपके लिए, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि बहुत मुश्किल नहीं है चैप्टर, सब कुछ किया है अपन ने डिस्कस, मतलब ऐसा कुछ भी नहीं छोड़ा मैंने उसमें कि आप alternating Current में बोल पाओ कि सर ये वाला पार्ट नहीं हुआ। power और वो सब फॉर्मूले हैं ठीक है, बट जो डेरिवेशन वाला पार्ट है रेजोनेंस तक, वो मैंने पूरा सॉल्व किया है, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि बहुत ईजी चैप्टर है। अपन क्या करते हैं, अपन मुश्किल पार्ट देख के इसमें एकदम से घबरा जाते हैं, जबकि ये है नहीं।
ग्रेट जॉब बच्चों, चार कितने लोगों का सही आया है, ग्रेट जॉब श्रेया, सृष्टि, अनुराग, वैभव, क्या बात है यार, सोच के देखो, मयंक गुड जॉब। ये JEE एडवांस का क्वेश्चन है, मेंस का भी नहीं है ना। तो मतलब मैं ही बोलना चाह रहा हूँ कि यार ऐसे क्वेश्चन अगर एग्जाम में आते हैं और आप छोड़ के आते हो तो आप सोच के देखो यार कितना दुख होगा आपको बाद में। तो इम्पिडेंस जो है that is equal to one point two five times या root of one point two five times R. तो इम्पिडेंस का square one point two five R square, तो ये हो जाएगा बच्चों आर स्क्वायर, और सिर्फ सी है तो एक्स सी का स्क्वायर। कितना प्यारा क्वेश्चन है यार, एक्स सी आ गया पॉइंट फाइव आर और एक्स सी होता है वन अपॉन ओमेगा सी, तो आपको चाहिए आर सी, तो आर सी हो गया one upon point five omega, omega दे रखा है पाँच सौ, वन अपॉन ढाई सौ मिली सेकेंड में पूछा है, तो ये हो गया फोर मिली सेकेंड। क्या बात है यार, बहुत शानदार। Lavanya, Tushar, Rishi, Ansh, Ayushman, Pranshu, oh my god, please check करो यार। I hope this is fine now. मज़ा आ गया होगा देख के कि कितना ईजी क्वेश्चन पूछा है। और मैं बता रहा हूँ आपको कि अगेन अपना माइंडसेट अच्छा होगा ना तो अपन को ये क्वेश्चंस उस वक्त हो जाएंगे एग्जाम में। ऐसे मत सोचना कि सर एग्जाम में नहीं होते और यहाँ घर पे हो जाते हैं, ये फालतू लॉजिक है बिल्कुल, है ना। अपन वेल प्रिपेयर्ड नहीं होते। जिस दिन अपन ये रियलाइज कर लेना कि अपन वेल प्रिपेयर्ड नहीं है, इसीलिए नहीं होता एग्जाम में। अगर आप ऐसे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके जा रहे हो तो यार कैसे नहीं होगा ये, ठीक है। नेक्स्ट, अभी रिसेंट एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, गलत मत करना यार, गलत कोई नहीं करेगा। ये भी इजी क्वेश्चन है बट गलत कोई नहीं करेगा, ध्यान से, जल्दबाजी में मत करना बेटा। इंग्लिश में क्लास है, डोंट स्पैम बेटा S R please, this is a English class. आज सुबह हुई थी यार, जिसमें मैंने प्योर इंग्लिश झाड़ी थी, बहुत अच्छी क्वालिटी इंग्लिश थी वो, आप वो सुन सकते हो, तो वो प्योर इंग्लिश क्लास थी। But this is a English class in which I do write in English but I talk in talk mostly in Hindi, right. हाँ, तो H I N G L I S H, English. <clears throat> Okay, तो अंजलि का डी आ रहा है और बी ऑप्शन आ रहा है K H. Oh my god, I am getting so many different answers. Is it so? For this question we should not get different answers at all. From half of the peak value to peak value, तो कितना टाइम लगेगा? नानी डी, विष्णु जी बी, या सॉरी डी, श्रेयस का बी, बी और डी में फाइट है मतलब। हम्म, ओके। तो बच्चों मैं इसको ऐसे सोचता हूँ कि यार मतलब ले दे के वो फेजर है ना, फेजर की तरह बिहेव कर रहा है। तो फेजर में क्या बताया था मैंने आपको, दिखाया था इनफैक्ट कि एक वेक्टर होता है तो ये घूमता है तो उसका प्रोजेक्शन लेते हैं हम। तो बच्चों हाफ ऑफ मैक्सिमम से मैक्सिमम जाना मतलब ये वेक्टर यहाँ से घूम के यहाँ जाएगा। तो what is this angle, let me think.
आ, ये बच्चों हाफ ऑफ मैक्सिमम मतलब दिस डिस्टेंस इज, ये लेंथ हो गया आई नॉट बाई टू और ये बच्चों आई नॉट है। तो अगर ये एंगल थीटा है बच्चों तो कॉस थीटा आ गया हाफ, कॉस थीटा हाफ का मतलब थीटा है सिक्सटी डिग्री। तो बच्चों याद करो एस एच एम, तो अगर 360 डिग्री घूमना है इस वेक्टर को तो उसको टाइम पीरियड टी लगेगा। तो 60 डिग्री अगर घूमना है तो टाइम पीरियड हो गया टी बाई सिक्स, और टाइम पीरियड कितना होता है two pi by omega, two pi by omega into one by six, one by three hundred, that is option D. Please check करो यार कितना अलग तरीके से किया, कितना अलग तरीके से किया, इसको कैच करिए। देखिए तारीफ मैं कभी नहीं करूंगा अपनी, और घमंड तो है ही नहीं, बट इस लॉजिक को समझना जो एस एच एम में भी वर्क करता है कि जब आप फेजर अलजेब्रा में घूम रहे हो बच्चों, फेजर फॉर्म यूज कर रहे हो, तो आपको ये सोचना है कि करंट जब यहाँ पे था ये वेक्टर है ना, जब यहाँ पे था ये वेक्टर, तो बच्चों इसका जो वाई प्रोजेक्शन है, ये वाला प्रोजेक्शन, ये आई नॉट बाई टू है, राइट। और बच्चों इसका जो रेडियस है वो आई नॉट है, तो आप सिंपल सा अपना राइट एंगल ट्राइंगल लगा के 60 डिग्री निकाल सकते हो। अब जब ये वेक्टर बच्चों ऊपर आ जाएगा पूरा, तो कितना एंगल स्वीप किया इसने, 60 डिग्री। यूज दैट लॉजिक जो हमने एस एच एम में किया था कि 360 डिग्री कवर करने में सर टी टाइम, तो 60 डिग्री कवर करने में टी बटा छः। बोलो भाई चमका क्या, मजा आया क्या? डिड यू अंडरस्टैंड दिस तरीका? <clears throat> आई नॉट बाई टू कैसे आया? आई नॉट बाई टू कहाँ लिखा है मैंने? हाँ, आई नॉट बाई टू क्या टू पाई बाई ओमेगा लिखा है, तो आई जो टाइम पीरियड होता है वो टू पाई बाई ओमेगा होता है ना। टिंग टिंग टिंग, क्लिक हो गया क्या? इज इट फाइन? हाँ, यूनिटी टाइम लगा दिया बिल्कुल। प्योरली रेजिस्टिव का क्या मतलब, कोई यूज नहीं है। हाँ कोई यूज नहीं है, बट उसमें मतलब ये है, बस बोलने का मतलब ये है कि आप फंक्शन जो है current as a function of time लिखोगे तो आप हाँ two twenty upon R sine hundred pi T ऐसा लिख सकते हो, है ना। तो कोई रैंडम फंक्शन नहीं आएगा, राइट। हाँ ठीक है। अच्छा वैसे दूसरा तरीका भी है कि आप सर यहाँ पे टाइम को मैंने निकाला पहले, फिर टाइम उसका वो लिया, तो वो सब कर सकते हैं यार, बट वो टाइम पास मैं क्यों करूँ भाई। मैं तो आपको एक तरीका बताया जो कि अच्छा तरीका है, बेटर तरीका है, तो हम वही यूज़ करेंगे ना यार, बाकी अपन टाइम पास क्यों करें। नेक्स्ट फटाफट JEE Main 2016 का क्वेश्चन है यार, जल्दी से करो। इन फेजर दिया है I naught by two Y, <clears throat> half of maximum से मैक्सिमम जाना है, तो हाफ ऑफ मैक्सिमम का मतलब आई नॉट बाई टू होगा ना बेटा, बट वो वाई के ऊपर प्रोजेक्शन होगा। जो मैंने आपको वीडियो दिखाया था उसमें भी याद करो हमने कैसे किया था वो, वो जो डॉटेड लाइन थी वो वाई का प्रोजेक्शन थी, तो वाई के प्रोजेक्शन में हमें आई नॉट बाई टू दिया है ना उसने एक तरह से। थिंक अबाउट इट। जैसे मैं इसको दिखा देता हूँ जो बची हुई स्पेस है, तो जिनको देखना है वो देख सकते हैं।
तो यहाँ पे बच्चों जैसे मैं पॉज करूँ अगर इधर, तो बच्चों ये जो रेड कलर का वेक्टर है इसका मैं वाई पे प्रोजेक्शन ले रहा हूँ, तो ये मैक्स का हाफ होगा, तो वैसे ही वो यहाँ पे वैल्यू रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है, समझ गए? <clears throat> I hope this is clear. हाँ तो बच्चों जिसका मतलब अब ऑब्वियसली नेट कनेक्शन अगर वीक है, अपन कहीं आ, किसी गुफा में बैठ के पढ़ रहे हैं, तो आप रिकॉर्डिंग देख सकते हैं बच्चों जब नेट कनेक्शन स्ट्रांग हो जाए, ठीक है, डोंट वरी। तो ऑप्शन ए तो बिल्कुल भी सही नहीं है यार, ऑप्शन ए तो बिल्कुल भी सही नहीं है। गुड जॉब श्रेया, अंजलि, नमन, अनुराग, सही है यार, बहुत सही, गुड जॉब, बहुत बढ़िया। डी फॉर दिल्ली। और भी बच्चे निकाले यार, सबका आंसर सही आना चाहिए। गुड जॉब अक्षय, बहुत सही शिवानी, बहुत सही, बहुत सही। एक बार बता दो बस तुषार, सही है यार। और करो खुद से सॉल्व, मैं टाइम दे रहा हूँ आपको। गुड जॉब नानी, विष्णु जी का भी डी आ रहा है तो सही होगा। अब अब विष्णु जी ने बोल दिया डी है तो डी ही होगा यार, वो वैल्यू जैसी चेंज कर देंगे कि डी ही आए, क्या बोलते हो, है ना। तनुज का डी आ गया, बहुत सही प्रगति, गुड जॉब सृष्टि, पूर्वम, है ना। तो भाई इसका जो आंसर है वो हमें सही निकालना है, but this is a good question. ये इजी क्वेश्चन मैं नहीं बोलूँगा, है ना, ये ये अब इजी क्वेश्चन तो नहीं बोलूँगा मैं। सी यहाँ पे आर्क लैम्प का जो डीसी दे रखा है ना इफेक्ट, वो क्यों दे रखा है, डीसी वाली चीज़ क्यों दे रखी है यहाँ पे, जिससे कि आपको ये दिखे कि रेजिस्टेंस जो है बच्चों इसका वो आठ ओम है, राइट, और इसको दस एम्पियर करंट चाहिए। तो जब बच्चों इसको इससे कनेक्ट कर दिया ना तो भी हमें I RMS दस चाहिए, तो हम क्या लिख देंगे इसको two twenty divided by root of R square plus X L square. This is not a easy question, तो किसी बच्चे का नहीं भी आया ना एकदम से तो मुझे पता है कि ये मुश्किल था, मतलब ये इजी क्वेश्चन में मैं बिल्कुल भी काउंट नहीं करूँगा, है ना। तो ये बच्चों आ जाएगा इससे sixty four plus X L square is equal to twenty two का स्क्वायर तो पता ही होगा सबको फोर एट्टी फोर, और बच्चों इसमें एक्सएल की वैल्यू आ गई फिर root of four twenty which is approximately you can say twenty point five which is equal to omega L, और ओमेगा हो गया बच्चों टू पाई एफ जो हो गया हंड्रेड पाई, पटक दो वैल्यूज तो एल आ गया बच्चों zero point zero six five henry के आसपास। मैं एब्सोल्यूट वैल्यू भी नहीं चेक करूंगा, मैं देखूंगा यार twenty point five divided by three point one four का फैक्टर आ रहा है तो सिक्स पॉइंट समथिंग है, तो एक ही ऑप्शन है, तो ऑब्वियसली बच्चों D option is correct. Now देखो अगर आप समझ जाओगे ना, जैसे चोक कॉइल बोलते हैं, तो चोक कॉइल का मतलब ये होता है कि रेजिस्टेंस और इंडक्टर सीरीज में होंगे, है ना, आर एल सर्किट हो गया। तो जो भी क्वेश्चंस आप देखोगे ना alternating Current में, आप देखना यार एक बार एडवांस वाली भी देखना, आपको ऐसा लगेगा कि बार बार रिपीटेड ही है फॉर्मेट, ऐसा कुछ नया नहीं है। कभी कोई लीड कर रहा है, लैग कर रहा है, पाई बाय फोर से पाई बाय थ्री से, यार वही सब सेटअप्स हैं। तो अब मैंने क्या बताया आपको, ब्रह्मास्त्र क्या दिया आपको कि भाई चार पांच फॉर्मूले वो रट के बैठ जाओ, और जो डेरिवेशन है ना उसको खुद से कर लो यार एक बार। जिस स्पीड से मैंने किया ना पाँच मिनट में, चलो आपको कितना लग जाएगा, आपको डबल टाइम लगेगा। आप दस मिनट में एक बार हाथ से कर लो, खुद से लिख के कर लो यार। आप एक बार कर लोगे ना, आप जिंदगी भर नहीं भूल पाओगे, वरना आप भूल जाओगे कि टैन फाई क्या होता है, कॉस फाई क्या होता है। ट्रस्ट मी ऑन दैट, क्योंकि मैं आपके पूरे जोन से निकला हूँ ना। ये एसी क्या है ना, ये क्या इसी चैप्टर में काम आता है, तो फिर बाकी चैप्टर्स में यूज ही नहीं होता तो अपन भूल जाते हैं। तो एक बार कर लेना, ठीक है। चलो गुड जॉब। अब बच्चों ई एम वेव्स पे चलते हैं, या मैं एक बार एक और क्वेश्चन power का भी एक मैं अंदर मन कर रहा है कि चलो एक क्वेश्चन और चेक कर लेता हूँ आपका ना, तो एक और क्वेश्चन एसी में ही करते हैं। Let me see if you can find it, है ना। हो सकता है कुछ प्रीवियस ईयर तो आप लोग करके भी बैठे हो। तो power फैक्टर बच्चों दे रखा है रूट थ्री बाई टू और फ्रीक्वेंसी दे रखी है बच्चों सिक्सटी हर्ट्ज, ठीक है। फाइंड न्यू power फैक्टर, ठीक है, और आर एल सर्किट दे रखा है, R L for frequency is equal to one eighty hertz. Let me see कितने बच्चे बता पाते हैं। समझ गए सवाल? देखते हैं भाई, लेट मी सी। अगर power फैक्टर एक सर्किट का रूट थ्री बाई टू है, जो कि एक आर एल सर्किट है, ठीक है, और फ्रीक्वेंसी आपको दे रखी है उसमें सिक्सटी हर्ट्ज, तो आप न्यू न्यू power फैक्टर बताएं उस सर्किट का जिसमें फ्रीक्वेंसी एक सौ अस्सी हर्ट्ज है। Let me see. H C Verma सही रहेगी कि अबे देखा भी है एच सी वर्मा ओपन करके, दस तो क्वेश्चन एक्सरसाइज में है ही नहीं उसमें कुछ क्वेश्चंस करने के लिए, है ना। बहुत कम प्रैक्टिस हो पाएगी। Alternating Current के लिए उतनी अच्छी नहीं, ईएमआई के लिए बहुत शानदार है एच सी भी। बाकी एसी के लिए यार अपना Amazon Academy करो ना यार, इतने सारे सवाल हैं, ठीक है, इतने सारे क्वेश्चन है, प्लीज डू दैट. सेम तो नहीं रहेगी, सेम नहीं रहेगी, नहीं बेटा, ओके अभी भी सही नहीं आया। अब देखते हैं कितने बच्चों का आंसर आता है। लेट मी सी, मज़ा ही आ जाएगा अगर इसका भी तुम लोग आंसर सही दे दोगे तो, अनबिलीवेबल हो जाएगा। <clears throat> Let me see, let me check. अभी तक तो यार नहीं आया और मैं वेट कर रहा हूँ, मैं टाइम दे रहा हूँ, ऐसा नहीं है। क्या बात है यार, जीयू का आंसर आ गया पॉइंट फाइव। और आने तो पहले फिर डिस्क्लोज करता हूँ कि क्या होगा इसका आंसर। केपी का हाफ, क्या बात है यार, so amazing to see kids getting the correct answer. Half is the correct answer. बाकी बच्चे भी कोशिश करें, क्या बात है, अमेजिंग, क्या बात है ऋषि यार। विष्णु जी का हाफ आ गया, बस गेम ही ओवर है फिर, है ना। Half is the correct answer यार, पॉइंट फाइव आना चाहिए। क्या बात है, सो अमेजिंग यार, तुम लोग मचा के आने वाले हो, है ना, तुम लोग मचा के आओगे। Good job Ayushman, Ankit, Anjali, oh my god, क्या बात है, गुड जॉब, है ना। अगेन मतलब ये बच्चों को याद ही नहीं होता यार power फैक्टर यूज कैसे करना है ना, तुम लोगों ने कर लिया, बहुत अच्छी बात है। तो बच्चों इससे कॉस फाई आ गया अपने पास power फैक्टर से, है ना, हाफ, ठीक है। तो फाई जो है बच्चों वो ऑब्वियसली इससे सिक्सटी डिग्री आ गया, तो टैन फाई जो है, ठीक है, तो वो कितना हो जाएगा अपना R, in fact cos phi, cos phi से ही आ जाएगा, आर बाई जेड होता है ना कॉस फाई, तो इसको टैन फाई में कन्वर्ट क्यों करें हम, तो कॉस फाई बच्चों हो गया आर बटा जेड, तो जेड आ गया बच्चों टू आर, जो कि होता है root of R square plus XL square. तो इससे बच्चों आप in fact cos power factor root three by two है, हम्म, तो जेड हो गया रूट थ्री, अरे यार एक तो ये कितनी सारी वैल्यूज़ है ना, तो आर बाय जेड, तो यहाँ पे जेड हो गया two by root three R. तो हम ऐसे लिख सकते हैं इसको सॉल्व करने के लिए स्क्वायर कर दें तो four by three R is equal to R square plus XL square. तो एक्सएल आ गया बच्चों, चेक करते रहना यार, तो आर बटा रूट थ्री है ना, और एक्सएल होता है ओमेगा एल, एक्सएल होता है ओमेगा एल। तो ये बच्चों उससे मैं सोचूँगा ओमेगा को लिख सकता हूँ टू पाई इंटू फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी तीन गुना कर दी, तो अब क्या होगा मेरा एक्सएल, ये तीन गुना हो जाएगा, तो एक्सएल न्यू जो हो जाएगा वो रूट थ्री आर हो जाएगा, दिस इज न्यू एक्सएल। तो ऐसे में बच्चों जो इम्पिडेंस है वो क्या बन गया, root of R square plus इसका स्क्वायर, तो that will be two R, और हमारा आर बटा जेड कितना आ गया पॉइंट फाइव। मज़ेदार यार, गुड जॉब, प्लीज़ चेक करो भाई, अमेजिंग फीलिंग, लिटरली अमेजिंग। मतलब मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो तो आपका कुछ नहीं बचा फिर, है ना, मचा दिया आप लोगों ने। अगर ये सब आप ऐसे ही हवा में कर रहे हो तो ये गजब की चीज़ है। हाँ चलो टैन से कर लिया, अच्छी बात है, एक ही बात है, है ना, मतलब जैसे कर लिया दोनों से ही आ जाएगा, ठीक है, और बहुत ही बढ़िया, फीलिंग रियली नाइस, है ना, गुड जॉब। तो ये बच्चों उसके बाद हम चलते हैं ई एम वेव्स पे, बहुत ही नेग्लेक्टेड सा टॉपिक है, है ना, मतलब कई बच्चों को पता ही नहीं होता कि ऐसा कुछ एग्जिस्ट भी करता है, बट ऑब्वियसली हमें पता होना चाहिए। ई एम वेव्स जो है वो दुनिया में बच्चों पूरी एनर्जी का सोर्स है, ये नहीं होगा तो कुछ भी नहीं होगा इस दुनिया में, ये भी हमें ध्यान ही होगा, पता चल गया होगा। तो बच्चों इसमें क्या होता क्या है E M wave, that is basically a transverse wave which consist of a time varying electric and magnetic field, right. तो बच्चों अगर मैं इसकी इक्वेशन लिखना चाहता हूँ जो कि इंपॉर्टेंट पार्ट है इसमें चैप्टर में, तो जैसे जीरो कॉमा जीरो यहाँ पे मान लें, तो अगर ये एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जा रही है, डायरेक्शन को एक्स मान लें इसमें, तो बच्चों इसमें यहाँ वाली एक्सिस को वाई बोल देते हैं और वर्टिकल वाली एक्सिस को जेड बोल देते हैं, ठीक है। तो what will be the equation, जैसे अगर मैं लिखना चाहूँ electric field at you know any x comma t, but ये बच्चों जो होगा इसमें डिस्प्लेसमेंट वो एक्स के अलॉन्ग नहीं होगा, है ना, वो एक्स कॉमा टी है, बट डिस्प्लेसमेंट होगा इसमें किसके अलॉन्ग, देख लेते हैं फोटो में क्या दे रखा है यार, इलेक्ट्रिक फील्ड वाई के अलॉन्ग है ना, तो ये वाई के अलॉन्ग है। और इसको अगर मैं लिखूंगा बच्चों तो ये हो जाएगा ई नॉट साइन, चेक करते रहना, omega t या के एक्स माइनस ओमेगा टी लिख देता हूँ, जिस तरह से मैंने इक्वेशन लिया अब देख लेता हूँ क्या है, है ना। एक्स पॉजिटिव है तो हाँ एक्स पॉजिटिव लेना है, तो हो जाएगा के एक्स माइनस ओमेगा टी इस तरह से, ठीक है। ऐसी बच्चों मैग्नेटिक फील्ड जेड में है, चेक कर लो यार एक बार, तो ये हो जाएगा बी नॉट साइन इस तरह से, ठीक है। प्लीज़ चेक करें, मैक्सवेल अंकल इसी में है, हाँ मैक्सवेल अंकल की खूब इसमें इन्होंने कंट्रीब्यूशन किया है। B naught is equal to E naught बटा सी, ये सब लोग भूल जाते हैं पता नहीं क्यों, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैग्नेटिक फील्ड का जो एम्पलीट्यूड है वो इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड डिवाइडेड बाय सी है, where C is the speed of light. Please याद रखना यार, इसको मत भूल जाना। अच्छा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट कैसे होती है फटाफट बताएगा क्या कोई? How is E M wave generate? जैसे आपको अगर जनरेट करना हो कि सर मुझे ये जनरेट करना है ई एम वेव, तो आप कैसे कर सकते हो, क्या कोई बता सकता है? How is E M wave generated? E M wave का सोर्स क्या है यार? सन से आती है ना, तो सन में कैसे जनरेट हो रही है ई एम वेव? फटाफट बताओ, दो शब्द, टू वर्ड्स, मैक्सिमम तीन। एक्सेलरेटेड चार्जेस, क्या बात है यार, ऑसम ऑसम। या ऑसिलेटिंग चार्जेस, है ना, तो एक ही बात है, मतलब एक्सेलरेट तो कर ही रहा है, तो ऑसिलेटिंग चार्जेस काफ़ी अच्छा है, है ना। एस्केप वेलोसिटी कहाँ से आ गया? तो एक्सेलरेटिंग चार्जेस, ऑसिलेटिंग चार्जेस बहुत ही बढ़िया, तो ध्यान रखना, सिंपल सी चीज़ है, बट हाँ होता है, आप लोग हो यहाँ पे, दैट इज सो ग्रेट, तो इसीलिए मतलब कि चेक कर रहा था कि आप लोगों को आता है क्या। और क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, लेट मी सी, और क्या क्या चीज़ें ध्यान रख सकते हो यार। आ, तो ऑब्वियसली जैसे मैंने पीछे लिखा था E naught is equal to C B naught, ये ध्यान रखना है। अच्छा, स्पीड ऑफ लाइट जो होती है one upon root mu naught into epsilon naught होती है। ये बच्चों है speed of light in vacuum, speed in vacuum, right. तो किसी और मीडियम में क्या होगी, किसी और मीडियम में हो जाएगी one upon root mu R into mu naught into epsilon R into epsilon naught. ये थोड़ा सा ध्यान रखने वाली चीज़ है, भूल मत जाना। तो बच्चों किस पे डिपेंड करेगी स्पीड ऑफ लाइट, किसी मीडियम की क्या चीज़ पे डिपेंड करेगी, व्हाट डू यू थिंक? क्या वो इनर्शिया पे या इस तरह की जो फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है उस पर डिपेंड करेगी क्या? उस पर डिपेंड नहीं करेगी। अब मैं आपको पते की बात बता रहा हूँ कि ये जो स्पीड ऑफ लाइट होती है ना, वो सिर्फ इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज जो होती है मीडियम की उस पर डिपेंड करती है, है ना। ये डेंसिटी या इनर्शिया इन सब चीज़ों पे डिपेंड नहीं करती है। परमेबिलिटी एंड परमिटिविटी बहुत अच्छी बात है, वही चीज़ हो गई है ना, रिलेटिव परमेबिलिटी और रिलेटिव परमिटिविटी इसी पे डिपेंड करेगी। C does not depend on density या इनर्शिया, इन सब चीज़ों पे डिपेंड नहीं करती, ठीक है। तो ध्यान रखना, फन फैक्ट है, बट कई बार ऐसे पूछ ले तो यार अपन का मन डोल जाए कि सर ये तो करना ही चाहिए ना, डेंसिटी ज़्यादा है तो कम हो जाएगी स्पीड ऑफ लाइट, ये सब वर्क नहीं करता है ना। स्पीड ऑफ लाइट अलग प्रॉपर्टीज वो होता है, डेंसिटी के हिसाब से आ जाता है, बट वो अलग बात है, बट डायरेक्टली डिपेंडेंस कुछ भी नहीं है।
और क्या, और वेव वाली चीज़ें हैं सारी, वेव वाली चीज़ें सब ध्यान रख लो। जैसे वेव में ओमेगा, के और वी का रिश्तेदारी होती है, राइट। तो जैसे इसमें भी आ जाएगी रिश्तेदारी, निकालते हैं ना, तो के क्या हो जाएगा बच्चों, V divided by omega. I hope this is fine. नहीं, के जो है वो होता है टू पाई बाय लैम्डा ना, तो ये लैम्डा की इन्वर्स हो गया, तो ओमेगा बटा वी ऐसा लिख दूं क्या, चेक करो, ये सब चीज़ें लग जाएंगी यार, है ना। इस तरह की चीज़ें सब लग जाएंगी, जो वेव के लिए तुम लिखी हैं चीज़ें वो सब इसके लिए भी लग जाएंगी, है ना। हाँ, तो के होता है यहाँ पे टू पाई बाय लैम्डा और ओमेगा होता है अपना two pi by time period. तो ये सब फंडे जो है वेव वाले वो इसमें भी लगते रहेंगे। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैंने आपको बता रहा हूँ। डिस्प्लेसमेंट करंट, डिस्प्लेसमेंट करंट फिर से एक थोड़ा मैक्सवेल अंकल आए और उन्होंने एम्पियर्स लॉ जो है उसमें एक मॉडिफिकेशन किया। तो line integral of B dot D L is equal to mu naught into I, कौन सा डिस्प्लेसमेंट करंट और एक कंडक्शन करंट, ठीक है। तो इन दोनों का सम बोल दिया उन्होंने। यार कितनी खतरनाक चीज़ सोची उन्होंने, सोच के देखो यार कितनी बड़ी चीज़ थी। उन्होंने क्या सोचा कि अगर, अगर मैग्नेटिक फील्ड का rate of change electric field produce कर सकता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड का रेट ऑफ चेंज क्या प्रोड्यूस करेगा मैग्नेटिक फील्ड। ये उन्होंने खतरनाक दिमाग लगाया। तो आपको कुछ नहीं, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, आपको आई डिस्प्लेसमेंट का एक सिंपल सा फॉर्मूला याद रखना है। ये डिस्प्लेसमेंट करंट का एक प्यारा सा फॉर्मूला याद रख लो। And this phi is is called magnetic flux, magnetic flux, I electric flux, sorry electric flux, electric flux, ठीक है। नहीं मतलब इन लोगों के, ये लोगों के जो चरण है वो छू के आने चाहिए थे। अभी भी मूर्तियां बनी होंगी तो जहाँ कहीं मिले आपको ये मूर्तियां तो चरण जरूर छुओ, है ना। मतलब तो फीलिंग्स तो आई जाती हैं कि they were such unbelievably amazing people, right. हाँ, तो इसीलिए हाँ कैपेसिटर वाला एक एक्सपेरिमेंट होता है, आई थिंक एनसीईआरटी में भी आपने देखा होगा। तो अब हम बस ये ध्यान रखेंगे कि जहाँ कहीं इलेक्ट्रिक फ्लक्स टाइम वेरिंग है तो वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट करंट और आपको इस फॉर्मूले में इंक्लूड करना पड़ेगा। Okay, next energy density. Energy density का फॉर्मूला बच्चों, एनर्जी डेंसिटी जो होती है ईएम वेव में, तो ये बच्चों है एवरेज एनर्जी डेंसिटी, उसका फॉर्मूला होता है half epsilon naught E naught square is equal to half B naught square बटा म्यू नॉट, है ना। तो this is the average value and total energy. तो इसके दो पार्ट बोल सकते हो आप। दो पार्ट क्या है, एवरेज ऑफ ई वेक्टर वाली energy density, energy density associated with E vector and average energy associated with B vector, ठीक है, क्योंकि दोनों में होता है ना एनर्जी डेंसिटी का फॉर्मूला। तो इसमें हाफ और हाफ कंट्रीब्यूशन होता है, दोनों का same, one by four epsilon naught square E naught square and one by four B naught square बटा म्यू नॉट। बट क्योंकि ये दोनों सेम होते हैं तो जब आप दोनों को ऐड करते हो तो हाफ का फैक्टर आ जाता है, ठीक है, इतना ध्यान रखें। Next, electromagnetic spectrum, again important. Electromagnetic spectrum is important.
बोथ आर इक्वल, तभी तो इक्वल लिखा है, यहाँ पे भी बोथ आर इक्वल है ना, both are equal, this is important. EM wave spectrum बच्चों, radio wave, microwave, infra, visible, ultra, x-ray, gamma. इसको मैं याद कैसे रखता था बचपन में बता देता हूँ, है ना। मेरा जो तरीका था यार, अब आप हंस सकते हो, रो सकते हो और कुछ भी कर सकते हो, बट मेरा तरीका था, है ना, उतना भी सिली नहीं था एक्चुअली। विबग्योर होता है ना, विबग्योर, विबग्योर, ठीक है। और फिर दो बड़े इंटरेस्टिंग से नाम होते हैं, इंफ्रारेड, और एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा नाम होता है अल्ट्रा वायलेट। तो बच्चों इसमें क्या होता है ना, यूवी रेज सुनी जाती है कि बहुत हार्मफुल होती है यूवी रेज। इसका मतलब बच्चों वॉयलेट की frequency is max and ultra violet is even greater than violet, तभी तो नाम रखा होगा अल्ट्रा वॉयलेट, है ना। और इंफ्रारेड का मतलब infrared must be less than red, तो frequency of red is the least, frequency of red is the least. उसके बाद बच्चों मेरे टाइम पे जस्ट आया था, क्या कहते हैं उसको, आ, उसको मोबाइल, है ना, मोबाइल फ़ोन जस्ट आए थे, तो उसमें मैंने सुना था कि रेडियो वेव्स यूज़ होती हैं। तो मैंने कहा यार radio waves obviously low frequency होती होगी, वरना तो यार सब हार्म कर जाएंगी ना हमें, तो ध्यान रखना आप सबसे। अब क्या हो गया, सीक्वेंस क्या है, रेडियो वेव, माइक्रोवेव फिर यूज़ होती है अपने घरों में, तो यार वो भी इतनी हार्मफुल नहीं होनी चाहिए। फिर आ गया अपना इंफ्रारेड, फिर आ गया विजिबल, फिर आ गया अल्ट्रावायलेट, फिर आ गया आपका एक्स रेज और अंत में गामा रेज, है ना। फ्रीक्वेंसी का ऑर्डर बता दिया, इंक्रीजिंग फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो I hope this is fine, frequency order, right. तो ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा हो गई गामा जो कि हार्मफुल होती है, फिर आ गया एक्सरे, फिर आ गया यूवी अल्ट्रावायलेट, फिर आ गया अपना विजिबल, फिर बच्चों आ गया अपना उसके बाद विजिबल के बाद इंफ्रारेड, तो नाम में ही छुपा है इसका जो अंदर का फीलिंग है ना। फिर आ गया अपना माइक्रो, और फिर आ गया अपना माइक्रो के बाद रेडियो। तो आप कभी नहीं भूल पाओगे, this is the order of frequency, और वेवलेंथ इसके अपोजिट हो गया, ठीक है। समझ में समझ में आ गया होगा। तो कुछ बच्चों ने हो सकता है इसको कभी ना कभी यूज़ किया हो ट्रिक को जो मैंने यूज़ की, और I hope this is fine, right. ये हमें ध्यान रखना है। अब बच्चों एक बात बताओ, कौन बनेगा करोड़पति में क्वेश्चन आया था, किसी को पता है क्या कि ईएम वेव पे क्या क्वेश्चन आया था कौन बनेगा करोड़पति में? रिसेंटली आई थिंक एक दो साल पहले कुछ था, और साढ़े बारह लाख ऐसे ही कुछ था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। तो बच्चों वो क्वेश्चन जो था ना वो आ, अच्छा अच्छी बात है कुछ बच्चों ने यही ट्रिक यूज़ किया याद रखने के लिए। वो ये वाला क्वेश्चन था कि which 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 wave is used for radar system in aircraft navigation, है ना। तो वो बच्चों माइक्रोवेव था, और माइक्रोवेव जनरली अपन सोचते हैं घरों में यूज़ होता होगा, बाकी जगह कहाँ यूज़ होता है, तो समथिंग लाइक दैट। तो ऑब्वियसली बच्चों इसमें आप बिलीव नहीं करोगे, बट हर पाँच साल में एक बार JEE का मन करता है कि इसके जो आ, इसके जो डिटेक्टेड वो है, इसके जो यूजेस हैं, इनको पूछ लिया जाए, ऐसा लगता है उन्हें। तो वो सोचते हैं कि यार क्या पता, मतलब you know बच्चे तो कर ही देते होंगे कि कौन ध्यान रखेगा। तो मैंने एटलीस्ट आपको फ्रीक्वेंसी का रेंज बता दिया कि भाई किस रूटीन से रहता है, आपको वेवलेंथ का उल्टा हो गया, उसके बाद बच्चों थोड़ा सा ना ध्यान रख लो, तो मैंने पॉइंट्स बना दिए हैं, तो फटाफट आप इनको गो थ्रू कर सकते हो कि वेवलेंथ का पता ही है और कैसे प्रोड्यूस होता होगा। तो रेडियो वेव्स अपने एंटीना में जैसे होता है ना, तो एरियल्स लगे होते हैं, तो बहुत तेज़ी आगे पीछे ये चार्जेस मूव करते हैं। उसके बाद डिटेक्ट भी रिसीवर एरियल्स होते हैं, और रेडियो वेव्स का तो बहुत ही सिंपल सा यूज़ है। माइक्रोवेव्स का देख लो यार, स्पेशल वैक्यूम ट्यूब्स में बनती हैं ये माइक्रोवेव, और ये सब ध्यान रख लो। अब मेरे हिसाब से तो इट्स प्रिटी यूजफुल। और इसमें मैंने लिख भी दिया इंफ्रारेड जो है they are produce due to vibration. काफ़ी सारी चीज़ें बहुत कॉमन सेंस वाली हैं, है ना। If expose to gamma rays will we become Hulk. बेटा ट्राई भी मत करना, गलती से भी कोशिश मत कर लेना, है ना। अगर तुमने थोड़ा सा भी एक्सपोजर ले लिया और तुम ऊपर चले गए तो बेटा तुम्हारी आत्मा मुझे कभी जीने नहीं देगी, है ना। तो प्लीज़ ट्राई मत करना किसी को भी, अच्छी बात बोल रहा हूँ, मजाक भी नहीं कर रहा मैं उसमें, है ना, पता नहीं क्या हो फिर उसके बाद, ठीक है। Infrared are detected by these things, right. और फोटोग्राफी में यूज़ होता है इंफ्रारेड, और थेरेपी भी होती है ना, काफ़ी मसल रिलैक्सेंट की तरह बिहेव करता है। विजिबल का तो यार तुम्हें पता ही है, और visible rays are used in chemistry, है ना। I don't like chemistry but still अब यूज़ होता है उसमें, तो क्या करें, ठीक है। <clears throat> Now visible rays are detected by human eye, photocell, ये सब केमिस्ट्री है यार, केमिस्ट्री वाली चीज़ है। ये फोटो भी मैंने ऐसी लगा दी है कि आपको ध्यान रहे कि हाँ इंफ्रारेड उसके बाद है, अल्ट्रावायलेट उसके बाद है, बीच में अपना विजिबल है, ठीक है। आखिरी यूवी रेज, यूवी रेज बच्चों मेडिकल है, सर्जरीज, वाटर प्यूरीफायर में अपनी कैंडल होती है, यूवी कैंडल अगर आपको पता हो, है ना, जो आप यूज़ करते हैं घरों में water purifier. UV rays are detected by these things and inertial electrons, जो एक्सरे का प्रोडक्शन होता है वैसे यूवी रेज में हो जाता है, एक तरह से आप इमेजिन कर सकते हो। और एक्सरे का production, diagnostic tool in medicine, ये सब चीज़ें ध्यान रख लो, थोड़ा सा पढ़ लो और इसको थोड़ा ध्यान रख लो। गामा रेज को कैंसर सेल्स को मारने के लिए यूज़ करते हैं, you can understand the reason why, right. चलो तो बच्चों <clears throat> इस पे क्वेश्चन करके बताओ, और पहले अपन ट्राई करते हैं कि फटाफट ये वाले क्वेश्चन कर लें जो एग्जाम में आए हुए हैं, है ना। We are we should not run short of time, तो उल्टा चलते हैं इसमें। तो दो सवाल बहुत ही जल्दी वाले, which is the most important ray for JEE, जो एग्जाम में आ जाए वो अच्छा रे है, है ना। जो एग्जाम में अच्छा है वो, जो एग्जाम में आ जाए वो अच्छा रे है। ये एसी में नहीं है, ये ई एम वेव चैप्टर में है। Sir have you seen x-ray? बेटा अगर एक्सरे को देख सकते तो वो विजिबल स्पेक्ट्रम में नहीं होता क्या यार, है? कॉमन सेंस लगाओ तुम लोग, विजिबल स्पेक्ट्रम में नहीं है एक्सरे तो कैसे देख लोगे, है ना। हाँ तो एक्सरेज को डिटेक्ट कर सकते हो बट देख कैसे सकते हो यार, <clears throat> ठीक है। हाँ तो फटाफट करो यार जल्दी से। हाँ भाई, जो डायरेक्शन ऑफ ई एम वेव्स होता है ना, वो आता है ई क्रॉस बी से, ये ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लिख देता हूँ पीछे, भूल ना जाओ। <clears throat> ई क्रॉस बी, एक और चीज ऐड कर लो इसमें, E cross B gives direction of E M wave, right. और ई और बी म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे ही, तो बस उसके बाद फिर आप करो ये। <clears throat> देखो ये ये गामा रे आती है एकदम से दिल से, वो <clears throat> हल्क की याद निकल जाती है कि हल्क सर हल्क, वो सब फिक्शन है यार, है ना, इसलिए तो अच्छा लगता है। असली ज़िंदगी कोई दिखाए तो वो अच्छी नहीं लगेगी, है ना। असली ज़िंदगी में क्या होता है, है ना, मतलब कुछ भी नहीं होता होगा, जो एक्शन दिखाते हैं उसका वन परसेंट होता होगा असली, तो मज़ा ही नहीं आएगा भाई। अपना जैसे मार्वल मूवीज़ जो बनती हैं, अपना इंडियन जो उसके साथ रिश्ता है वो है एक तरह से सिंघम। भाई Singham is like a Marvel movie of India, है ना। तो उसमें जैसे वो गाड़ी गाड़ियाँ उड़ती हैं, वो खंबे को उखाड़ लेता है, तो that is like a Marvel movie for India level, है ना। तो वो देखने में जो मज़ा है वो असली में थोड़ी ना जो कुछ भी होता है, तो इसलिए एकदम से अपन को याद वो आती है, बट वो सब फिक्शन है यार। हाँ, सब कुछ देखा है मैंने ना, मार्वल बैटमैन सब देखी है। डार्क नाइट देखी थी जब मैं कॉलेज में था, तो बहुत बुरी हालत हो गई थी मेरी, है ना, बहुत बुरी, मतलब I was so scared, I was literally very scared, right. C option आ रहा है बच्चों, बहुत बहुत बुरा हालत हो गया था यार, है ना, बहुत डरावनी मूवी लगी मुझे तो। तुम लोग तो देख के मज़ा आ रहा होगा तुम्हें तो, है ना, but I was so scared. <laughs> तो ट्रैवल अपन अच्छे यार सिंपल से लोग हैं, पता नहीं क्या क्या चल रहा है, जोकर पागल ये वो कुछ भी कर रहा था, तो मेरे को तो बहुत डर लग रहा था। सो, बच्चों इसमें एक्स में मूव करना चाहिए ई एम वेव, राइट। तो आ, <laughs> तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड कंपोनेंट दे दिया, इतनी शराफत, तो मैग्नेटिक फील्ड कंपोनेंट पूछ रहा है, तो बी हो गया बच्चों ई नॉट बाई सी, तो छः बटा तीन इंटू टेन की पावर एट, तो ये आ गया टू इंटू टेन की पावर माइनस एट, और दो ही ऑप्शन में दिख रहा है बच्चों। तो बच्चों यहाँ पे एक्स वाई, तो जेड में होगा, खटाक, बहुत ही आसान है, बट आया हुआ क्वेश्चन है एग्जाम में, ऐसे क्वेश्चन हम नहीं छोड़ सकते। जैसे ये क्वेश्चन इस तरह का आ जाएगा तो भी हमें करना ही है। 2014 मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है, राइट। physics का अब्यूज हर जगह होता है, है ना, किसी भी मूवी में physics पूरी तरह से नहीं लगाते, तो वो सब तो रहता ही है, तभी विजुअल एक्सपीरियंस अच्छा होता है, है ना। हाँ, <clears throat> ऑप्शन वन में क्या है? ऑप्शन वन में अलोंग माइनस जेड है बेटा। अच्छा माइनस जेड और जेड, बट यहाँ पे हम्म E cross B should give you X, तो देख लेते हैं बी जो है बच्चों, तुम सही कह रहे हो यार, एक बार चेक कर लेते हैं, जल्दबाजी सावधानी हटी दुर्घटना घटी, देख लेते हैं एक बार। तो इलेक्ट्रिक फील्ड अलोंग वाई है, ये वाई मतलब जे कैप, हमें क्रॉस करना है बी के साथ जो दे आई कैप, तो सही है यार, के कैप ही होगा। गुड जॉब ध्यान दिलाने के लिए कि सर यहाँ पे भी है, बट माइनस जेड के साथ क्रॉस करेंगे ना तो नहीं आएगा बेटा। माइनस जेड इसलिए नहीं आएगा क्योंकि E cross B must give you direction along which wave is propagating. तो अगर बी बच्चों आपको दे रखा है, <clears throat> सॉरी ई आपको दे रखा है J cap, then it has to be K cap, right. तो इसीलिए वो जेड के अलोंग ही आएगा।
हाँ भाई, तो अब दसवीं के बच्चे भी दे सकते हैं इसका आंसर तो, है ना, दसवीं के बच्चे भी दे सकते हैं इसका कि सर हड्डियाँ जब डिटेक्ट करनी होती हैं तो मतलब फ्रैक्चर, तो एक्सरे यूज़ होती हैं, तो ये तो पक्का C is going to three. Oh my god, only one option is matching, खत्म। तो ये भी अपन ध्यान रखें, है ना, ये कॉमन सेंस वाली चीज़ें भी इसमें याद रखनी है। Common sense is very uncommon in India, but you have to use it that you know UV is obviously absorb by the ozone layer, तो डी के लिए फोर आ गया, तो ये भी मैच हो जाएगा, है ना। Infrared similarly, muscular strain, radio wave for broadcasting, ये तो बहुत ईजी है, राइट। डी फॉर दिल्ली। हाँ, ये मतलब बच्चों का ही खेल है, लिटरली बच्चों का खेल है। अब आखिरी क्वेश्चन पे आते हैं जो कि हमें निकालना है डिस्प्लेसमेंट करंट। अब देखते हैं यार, ये असली क्वेश्चन है। अभी तक तो क्वेश्चन लल्लू, और ये लल्लू से ही आएंगे यार, इसमें क्वेश्चन मुश्किल नहीं देंगे, है ना। और बट स्टिल ट्राई कर लेना यार, एक बार इसके जो सवाल आते हैं प्लीज़ ट्राई कर लेना। सर JEE के मैंने प्रिपेयर कैसे करूँ, इतना सब कुछ करना है, कैसे प्रिपेयर करूँ? बेटा रो मत, पहली बात तो रो मत, आ, जो टाइम है उसको अच्छे से यूज़ करो, परेशान मत हो, make take some small steps कि भाई हर तीन दिन में मेरा ये मेरे को काम निपटाना है, ठीक है, तो वो आपको करना ही है। अब जो असाइनमेंट आपको करने हैं स्कूल के तो करने हैं यार, उसमें क्या कर सकते हो, परेशान मत हो, है ना। मेंस का अगर आप सीरियसली प्रिपेयर्ड हो और अच्छे से देना है इस बार, तो बस देना है, है ना, फिर कोई ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। Divide your time like that, है ना, डिवाइड योर टाइम कि भाई अगर आप बारह घंटे पढ़ रहे हो अभी दिन में, मतलब पूरे दिन में, तो उसको आप इक्वली डिवाइड करो कि थोड़ा टाइम मैं मेंस में दूँ चार पाँच घंटे, कुछ टाइम स्कूल के लिए दूँ, कुछ टाइम बोर्ड्स के लिए दूँ, तो वो सब। गेम खेल सकते हैं, मैं तो यार सजेस्ट नहीं करूँगा, मैं तो सजेस्ट करूँगा कि थोड़ा सा फिजिकल एक्टिविटी कर लो, है ना, थोड़ा सांस अंदर बाहर खींचना सीख लो, बहुत मज़ा आता है यार, एक बार आदत पड़ जाती है ना तो बहुत सही है फीलिंग वो, ठीक है। अनुलोम विलोम और ये सब जो है बहुत, मतलब उसको आप हेल्थ बेनिफिट की तरह नहीं, बट you know enjoy बहुत करोगे। फ़ोन एडिक्शन कैसे छोड़ें? स्विच ऑफ कर दो और मम्मी को दे दो, ठीक है, स्विच ऑफ कर दो और मम्मी को दे दो। I love your study method, thanks a lot बच्चों। आ, मुझे पढ़ना और पढ़ाना दोनों बहुत पसंद है। फ़ोन एडिक्शन के लिए तो बेस्ट तरीका है, स्विच ऑफ कर दो और मम्मी को दे दो, फिर मम्मी देंगी ही नहीं वापस, ख़त्म, है ना। हाँ, कॉलेज जाना पड़ता है तो यार देखो, जाना, देखो मैं वही कह रहा हूँ ना, सारे क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों को सही में बता रहा हूँ, पता है, है ना। आपको अपनी लाइफ सिचुएशंस के ऊपर सोचोगे ना, you will get the answer yourself, मतलब you really don't have to ask anybody, है ना। We usually do run from finding a solution ourselves, right. और घमंड बिल्कुल भी नहीं है यार, है ना। तो इस चीज़ को ध्यान रखो, आपको पता है, देखो मैं आपको कैसे, मैं आपको इतना अच्छे से भी नहीं जानता कि मेरे को आपकी लाइफ सिचुएशंस पता हो, फिर भी मैंने आपको एक जनरल स्टेटमेंट दे दिया, you have to manage your time, okay.
हाँ, तो there is no other option, कोई शॉर्टकट नहीं है। मैं कोई यहाँ पे कोई आपको दवाई सजेस्ट नहीं कर सकता बेटा ये बीटाडाइन खा ले जाके और तेरा सब हो जाएगा, ऐसा कुछ बाबा टाइप स्टफ नहीं कर सकता मैं, राइट। तो ये, ये पॉसिबल नहीं है ना यार, आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है भाई। जो करना है वो करना है, है ना, उसका कोई ऑप्शन नहीं है कोई। प्लीज़ कॉल माय नेम, बेटा क्या नाम है आपका? इतनी तारीफ हो रही है बट बेटा घमंड नहीं आ सकता, आप लोग चाहे कितना भी तारीफ कर लो घमंड नहीं आ सकता। बेटा ट्रांसफार्मर भूला नहीं हूँ मैं, मैंने वही बताया आपको जिसमें से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं वो डिस्कस करें हैं, ठीक है। तो देखो अब इसको अपन जल्दी से कर लेते हैं ख़त्म यार। हाँ, तो अब मैंने आपको बताया था डिस्प्लेसमेंट करंट का फॉर्मूला होता है epsilon naught into d phi E by D T. ये मुझे लग रहा है कि आने वाला है क्वेश्चन इस पर जल्दी, है ना राहुल। तो बेटा राहुल जल्दी से करो। तो इसमें बच्चों कैपेसिटर में क्या होता है कि क्यू चार्ज जब होता है ना इस पर, तो इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर होती है sigma by epsilon naught, that is Q divide by A epsilon naught. तो बच्चों ये फील्ड है, तो फ्लक्स जो होगा ना वो हो जाएगा E into A, that is basically Q by epsilon naught. So when you will substitute d by d t of you know Q by epsilon naught, Q को लिख दो C V by epsilon naught, right. तो ये बच्चों आ जाएगा C into d V by D T, और सी आपका है बच्चों छः microfarad into d V by D T करो, तो voltage amplitude d by D T of forty sine omega, omega हो जाएगा टू पाई इंटू फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो बच्चों ये आपका आ गया डिस्प्लेसमेंट करंट, जो कि अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ लेफ्ट में, और फिर आप चेक कर लेना आईडी जो है that is equal to six into ten की पावर माइनस सिक्स, डिफ्रेंशिएट करोगे तो बाहर बहुत कुछ आएगा, चालीस फोर पाई इंटू टेन की पावर थ्री, ये ना, इंटू कॉस ओमेगा टी, ठीक है। तो भाई क्या बन गया ये यार, forty into six two forty into four nine sixty, ऐसे कुछ आएगा ना, और इंटू आ जाएगा पाई, इंटू आ जाएगा टेन की पावर माइनस टू, तो ये आ गया बच्चों nine point six pi cos omega t, ऐसा कुछ आ रहा है क्या? प्लीज़ चेक करो, चेक करो यार। हाँ three point zero one four four बिल्कुल सही लग रहा है, ऐसे ही कुछ। हाँ चेक करो, इसके आसपास कुछ वैल्यू आ रही है, ठीक है, ऐसा कुछ फंक्शन बन रहा है, तो आप इसमें है ना, मतलब जो भी अभी ये डिस्प्लेसमेंट करंट का फंक्शन आ गया, इसका एम्पलीट्यूड पूछा है तो एम्पलीट्यूड बता देंगे, राइट। चेक कर लो। Sir I am also born on fourteen March. बेटा तुमने बस ज़िंदगी का सबसे महान काम तो तुमने कर दिया, अब तुम जो भी बोलोगे ना, जो भी करोगे वो उसके नीचे ही आएगा, है ना। तुम अब कुछ भी कर लो लाइफ में, वो जो तुमने अचीवमेंट है वो तो अनलॉक कर चुके हो। फोर्टीन मार्च बस, और कुछ बचा ही नहीं फिर लाइफ में, है ना। नाउ आपने जो वीडियो दिखाया था उसमें एलसी क्यों नहीं? बेटा एलसी में, एलसी में हो सकता है, बट मैंने एलसी ऑप्शन में दिया ही नहीं था, है ना। ये अच्छा डाउट है कि सर एलसी भी हो सकता है, बट वो एलसी मैंने दिया ही नहीं था। उसमें क्या है ना कि एलसी वाले केस में तुम सही कह रहे हो कि सर उसमें सर ये भी हो सकता है उसमें पाई बाई टू आ जाएगा, दैट इज़ फाइन, बट मैंने वो ऑप्शन में नहीं दिया था, ठीक है। जो मैंने डिस्कस किया था उसी में से ही एक था। मैं किसको इग्नोर कर रहा हूँ यार, I am not ignoring it. Sir YouTube पे बोल रहे हैं कि 99 में 15,000 रैंक बनेगी। हाँ मतलब आई थिंक 99 परसेंटाइल का मतलब यही हुआ ना, आप 1% निकालो जितने बच्चे दे रहे हैं, 15 लाख, तो 15,000 ही तो हुआ। बिल्कुल। <laughs> थैंक्स पूर्वम, थैंक यू। तो बच्चों आज की कक्षा जो है हम यहाँ समाप्त करते हैं फिर, है ना, टाइम हो चुका है। और हाँ सिर्फ इतना चलेगा आंसर, मतलब आपको ये पूछा ना फाइंड द डिस्प्लेसमेंट करंट, तो मैंने आंसर निकाल दिया। और you know omega को लिख दो 2 pi F, that is fine. और बच्चों बहुत बहुत मतलब बच्चों की एक जैसे होता है ना कि जनरल क्वायरीज आती है मेरी क्लास में, माइंड फ्रेश कैसे रखें, ये सब कैसे करें, तो मेरे को ऐसा लगता है बच्चों कि आप you know खुद से ही पूछो यार क्या ऑप्शन है मेरे पास। मतलब एक जनरल आइडिया दे रहा हूँ मैं कि माइंड फ्रेश रखना उसको पड़ेगा जो ऐसा काम कर रहा हो जिससे उसका माइंड बहुत परेशान हो जाता हो। बट देखो जैसे मैं आप पढ़ाता हूँ आपको, तो मैं बहुत एनर्जी के साथ पढ़ाता हूँ ना, आपने देख लिया होगा, बिकॉज आई लव इट। तो जब आप पढ़ भी रहे हो ना तो उस एनर्जी से करो यार कि आप जो कर रहे हो उसको आप एंजॉय कर रहे हो, आप बर्डन की तरह नहीं ले रहे हो, ठीक है। तो बच्चों thanks for all your love smileys, मेरे को कुछ बोलने की जरूरत नहीं पड़ती अब, है ना, ऐसे ही फट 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 भेजते रहते हो आप, ठीक है। तो जिसको कम समझ में आता हो ना ये चैप्टर, तो बच्चों आप प्लीज़ ईजी क्वेश्चंस करो। Amazon Academy के ऐप पे आप ईजी क्वेश्चंस को पकड़ो, उनको सॉल्व करो। डोंट वरी अबाउट मीडियम और डिफिकल्ट एज वेल, आप ईजी क्वेश्चंस करो, ठीक है। और जिनको थोड़ा सा एक जनरल ज्ञान लेना हो ना, तो मेरा एक आर्टिकल भी है physics के ऊपर, उसका कुछ हेडिंग भी था यार, क्या था हेडिंग, क्या था heading, logical side of physics, right. तो वो पढ़ लेना यार, ठीक है। तो उसमें मैंने बहुत ज्ञान भी दिया है, तो आपको वो अपने मोबाइल ऐप में मिल जाएगा, राइट। तो एक्स्ट्रा मटेरियल में डाल देना। ओह माय गॉड, इतने सारे मैसेजेस आते हैं, अब मैं ऊपर करके देख भी नहीं सकता किस किस ने क्या भेजा। बट बच्चों फटाफट मेरे को नाम भेज दो, मैं बाय बाय कर देता हूँ नाम लेके, तो मुझे अच्छा लगेगा कि इतने सारे बच्चे अभी तक हैं। बाय नानी, बाय, और bye Akshay, take care, bye Anjali, good night, bye Srishti, thanks a lot यार, इतने बढ़िया बढ़िया मैसेज, गुब्बारे, यश, मिहिर, ऋषि, डायमंड्स मिल रहे हैं, सुचिता, हर्ष, अरे मैं एकदम से ऊपर आरोही, अरे इतने ज़्यादा मैसेज बेटा, एक मिनट एक मिनट पहले मेरे को देखने दो। सृष्टि, ओ गॉड, अरविंद, हर्ष, किरण, श्रेया, सुचिता, तेजस, थैंक यू बच्चों, thanks for all your affection and love, absolutely absolutely great. Bye Shivam, bye Saddam, bye Raj, Purvam, Arya, Harsh, Shivani, Abhishek, Pragati, Mihir, Vishnu ji को प्रणाम, Utkarsh, bye Ansh, bye Suryan, oh god, bye Vyom, great.
I don't know, but मेरे को लगता है bye Rahul, bye Ankit, Anurag, thank you for all your love and affection, it feel so good. Bye Manas, bye <laughs> Jawahar, Shri Ram की जय, बाय बाय श्री राम जी आपको। और बिल्कुल बिल्कुल बाय सौरभ, अनुराग, राहुल, बिल्कुल पूरा आशीर्वाद है यार, कोई टेंशन मत लो, है ना। सब आपके जैसे बच्चे हैं, सब वही टेंशन में पड़े हैं, है ना। तो आप कम टेंशन लेके पढ़ लोगे ना अच्छे से, कॉन्फिडेंट होके जाओगे तो बस। और अपनी, अपने ऊपर बिलीफ रखो, है ना, परेशान मत हो। देखो पूरी दुनिया परेशान है, ठीक है, बट आप उस परेशानी के साथ साथ अगर मेहनत करके आगे बढ़ोगे ना, अच्छा लगेगा, ठीक है बच्चों। Good night, all the very best. We have, <laughs> you know, we have over exceeded time, so I have to leave. बहुत मज़ा आ रहा है बट मेरे को जाना पड़ेगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। मेरे बिल्कुल ब्लेसिंग्स आप सबके साथ है। My smile tells it all, right. तो बच्चों बाय बाय, गुड नाइट, मिलते हैं फिर हम। नेक्स्ट टॉपिक है, मंडे को। ओ my god, ray optics, lovely topic है ना। We are coming to the end of our, uh, discussion of crash course now. और बच्चों हम इसको भी, इसमें भी मचाते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं फिर मंडे को। गुड नाइट बच्चों। घमंड बिल्कुल भी नहीं है, है ना। इतने सारे आपके लवली मैसेज देख के कोई घमंड नहीं आता बच्चों, अच्छा बहुत लगता है। चलो गुड नाइट बच्चों, बाय बाय मेघना, बाय बाय।
For detailed videos, daily practice problems and live chat, visit academy.amazon.in or download the app.